जी नमस्कार, good evening and welcome to all of you. मेरे दोस्तों, मेरा नाम है शांतनु शुक्ला और मैं आप सभी दोस्तों का हार्दिक स्वागत करता हूं bankersadda.com के ऑफिशियल यूट्यूब प्लेटफॉर्म adda247 पे और आपके इस खास, इस आपके चहेते शो zero to hero 2.0 में। मेरे दोस्तों, जैसा कि आप सब लोग जानते हैं कि अभी हम लोग की बिगनिंग है, हम लोग की शुरुआत है। 2021 में जितने भी छात्र, जितने भी बैंकिंग एग्जाम को टारगेट करके लेके चल रहे हैं मेरे दोस्तों, उन सारे एग्जामों, एग्जाम्स का, सारे के सारे एग्जाम्स का मेरे दोस्तों पूरी तरीके से यहाँ पे हम करने वाले हैं क्या, पोस्टमार्टम। लिटरली आप देखो फाउंडेशन, जैसे कि एक बच्चे ने कहा सर फाउंडेशन मतलब कि क्या सर ये SBI Clerk के लिए होगा, क्या सर ये, अ, अ, ईसी, अ, क्या था, ईसीजीसी है ना, ईसीजीसी पीओ का, उसके लिए होगा क्या सर इस एग्जाम के लिए? तो मेरे दोस्त एक बात बताओ, क्या बैंकिंग कोई फाउंडेशन नाम से वैकेंसी निकालती है क्या कि चलिए फाउंडेशन का 10,000 सीट आ गई है? फाउंडेशन नाम से तो कोई वैकेंसी आती नहीं कि जीरो टू हीरो पोस्ट आती है, कोई एग्जाम कोई zero to hero post conduct करवाता है। मेरे दोस्त, मेरे देवता, ये शो का नाम है, ठीक है, ये शो का नाम है कि हम आपको एक बिगिनर से उठा करके मतलब maths का बिल्कुल एक दक्ष बनाने वाले हैं, maths का एक्सपर्ट बनाने वाले हैं। ये है इस शो का खास पर्पस। डिजाइन भी मैंने आपके सामने पहली क्लास आप उठा के देखो, मैंने जो इसकी स्ट्रेटेजी डिस्कस की है, जो स्टडी प्लान डिस्कस किया है, वो इन्हीं चीजों को ध्यान में रखे, इन्हीं पॉइंट्स का ध्यान में रख करके शुरुआत आप देखो कितनी पोलाइट की है हम। पहला सेशन आपने देखा मेरे दोस्तों, जो कि लास्ट हुआ था सैटरडे को, ठीक है भाई, लास्ट हमने सैटरडे को सेशन लिया था, तबीयत थोड़ी सी डाउन थी, आपको दिख भी रहा होगा, है ना, <clears throat> आपको दिख भी रहा होगा दोस्तों कि दिखने का मतलब है कि थोड़ा सा सर्दी हो गई है, कोल्ड, और वो एक दिन में तो परफेक्शन आ नहीं पाती, कल कुछ ज्यादा ही सब ये पकड़ लिया था एकदम, है ना, तो वो कल इसलिए क्लास नहीं ले पाए, इसके लिए भाई थोड़ा क्षमा प्रार्थी हैं हम। बहरहाल सबसे पहले आ, उन सभी छात्रों को आज हम दिन में ही वो सेशन करने वाले थे, लेकिन किसी कारणवश नहीं हो पाया। सबसे पहले उन सभी छात्रों को जिन्होंने जीरो टू हीरो और दक्ष की गरिमा को फिर से आगे बढ़ाया मेरे दोस्तों, साथ ही साथ इसके अलावा भी जिन भी छात्रों का RRB PO प्रीलिम्स एग्जाम में मेरे दोस्तों पहला स्टेज प्रारंभिक परीक्षा जिन्होंने पास की है, उन सभी को adda247 Shantanu Shukla की तरफ से हार्दिक शुभकामनाएं, बहुत सारी शुभकामनाएं। अब वापस पीछे मुड़ के नहीं देखना है, जिस तरीके से आप एक स्टेज क्रॉस करके दोस्तों आगे निकले हैं, बस अगला कदम बढ़ा के सीधा अब आपके हाथ में ज्वाइनिंग लेटर, उस दिन का हम आपका इंतजार कर रहे हैं। बिल्कुल कहते हैं ना, बाहें बिछाने, बाहें फैलाए हुए तो स्वागत करने के लिए तैयार हैं, है ना, डेयर टू ड्रीम में। <clears throat> तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। क्या हो गया महाराज, ठीक है स्टार्ट किया जाए। <clears throat> कौन सा पहले पढ़े? अरे साथ ही साथ पढ़ो मेरे दोस्त, ऐसा कुछ हो नहीं है, है ना। दक्ष जो है वो आपका पेड प्लेटफॉर्म है, है ना। सारे बच्चे, बहुत सारे बच्चे जीरो टू हीरो पढ़ते हैं, फिर दक्ष भी, दक्ष की भी क्लास ले रहे हैं, है ना। बहुत सारे बच्चे ऐसे जो जीरो टू हीरो में भी पढ़ रहे हैं, दक्ष की भी क्लास ले रहे हैं। आप अगर नहीं पढ़ना चाहते दक्ष, आप यहीं पे पढ़ो, कोई दिक्कत नहीं है, हम तो हर जगह पे पढ़ाएंगे, ठीक है। लेकिन बस ये है कि अगर पाँच छह सौ रुपए आप खर्च कर सकते हो तो आप दक्ष ज्वाइन कर लो, है ना। फिर होता है ना बेस्टम बेस्ट टाइप में निकल के आए रिजल्ट। बहरहाल वो तो आपके स्वतंत्र इच्छा पे निर्भर करता है दोस्तों। आइए कंटिन्यू करते हैं आज का सेशन दोस्तों। हम लोग की बेसिकली देखा जाए तो दूसरी क्लास है, क्लास नंबर टू, आप यहाँ पे छिप रहा है, सेकंड क्लास है बेसिकली हम लोग की आज के इस सेशन की। मेरे दोस्तों थोड़ा आप, आप सारे लोगों से कुछ बेसिक उम्मीदें होती है कि आप इस सेशन को मैक्सिमम शेयर करेंगे, क्या क्या रहने वाले हैं सेशन में, सबका सब कुछ का डिस्कशन करेंगे। लेकिन उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं दोस्तों तो चैनल को प्लीज सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिए, ठीक है, ताकि हर सेशन का नोटिफिकेशन पहुंचता रहे आप सब आप तक, ठीक है भाई। दक्ष में क्या होता है, हम वहां पे आपको जलेबी बनाने की विधि सिखाते हैं, जलेबी के साथ रबड़ी कैसे पेश किया जाए वो सिखाते हैं। हमें maths का बैच है, maths पढ़ाते हैं और क्या करते हैं। दक्ष में क्या होता है, आ जाओ अगले। अब देखो क्या करने वाले हैं हम यहाँ पे, ठीक है। दक्ष आपका एक फाउंडेशन बैच होता है, maths का फाउंडेशन, यानी प्रीलिम्स से मेंस लेवल सब कुछ कवर करते हैं वहां पे, ठीक है। ये एक बैच होता है पूरा, लगभग 80 प्लस घंटा भी तो हम लोग अभी दक्ष की मैंने इंट्रोडक्टरी क्लास ली है, मैंने जो पूरा जुड़वाया है डाउट वो टॉपिक वाइज टेस्ट वगैरह लेके, तो तकरीबन 100 घंटे जा रहा है इसका स्टडी प्लान। हाँ, जो मेंशन है वो 80 घंटे का मेंशन है, 100 घंटे के ऊपर जा रहा है ये। चलिए तो एक बार तूफान की तरीके से शेयर किया जाए मेरे दोस्तों, क्या करने वाले हैं। आज आपका टेस्ट भी होने वाला है, ध्यान रखिएगा, ठीक है भाई। आज आपका टेस्ट भी होने वाला है। जरा देख लेते हैं आज के सेशन में है क्या क्या। बेसिकली जैसा कि आपने थंबनेल पे देखा है, हम लोग यहाँ पे स्क्वायर और क्यूब के बारे में सीखने वाले हैं। तो स्क्वायर और क्यूब की छोटी छोटी ट्रिक्स, मतलब स्क्वायर और क्यूब जल्दी से कैसे निकाले इसके बारे में हम लोग सीखेंगे, है ना। स्क्वायर और क्यूब कैसे जल्दी से निकाले हम उसके बारे में देखेंगे दोस्तों, ठीक है। स्क्वायर और क्यूब आज का मेन एजेंडा है, ठीक है। ये हमारे बेसिक पॉइंट्स होंगे, स्क्वायर और क्यूब जल्दी से कैसे निकालेंगे। फिर मल्टीप्लिकेशन ट्रिक आपने लास्ट लेक्चर में देखा था, मल्टीप्लिकेशन ट्रिक साथ ही साथ स्क्वायर और क्यूब पे आधारित छोटे छोटे सवाल का डिस्कशन, आपकी परफॉर्मेंस, सब कुछ आज के सेशन में डिसाइड होने वाला है। तो शुरुआत किया जाए मेरे दोस्तों, एक बार तूफान की तरीके से शेयर किया जाए। मल्टीप्लिकेशन ट्रिक हम लोगों ने किया था भाई, sir multiplication trick Rajat Verma ji शायद आपने पहला लेक्चर मिस कर दिया, प्लेलिस्ट में जाओ, प्लेलिस्ट में छांट लो, ठीक है, प्लेलिस्ट में देख ले, मल्टीप्लिकेशन ट्रिक पहला लेक्चर था, हो चुका है वो। जलेबी कल बनवानी, ठीक है, ठीक है। मल्टीप्लिकेशन ट्रिक रजत वर्मा जी हो गया बेटा। और कोई आप लोग का डाउट? हाँ, एक और चीज मैंने कमेंट देखे थे, मैंने शायद जो लास्ट सेशन में मैंने जब क्वेश्चन सॉल्व किया था तो लास्ट वाले क्वेश्चन में मैंने शायद घटाने में थोड़ी सी गलती की थी और उसको भी मैंने फिर बाद में सही किया था, लेकिन शायद चूंकि खत्म कर रहे थे सेशन तो शायद हमने फिर से गलत ही लिख दिया था। तो ये सब थोड़ा सा अगर आ, हाँ ये कैलकुलेशन में मतलब लास्ट में मैंने किया था कि यार ठीक है ऐसे कुछ एक जीरो कुछ करके था ना, मेन हमारा वो था ट्रिक मैंने समझा दी थी, तो लास्ट में थोड़ी सी कैलकुलेशन मिस्टेक हुई थी, तो उसको भाई थोड़ा सा एडजस्ट कर लेना।
बहरहाल <clears throat> आगे कंटिन्यू किया जाए दोस्तों, ठीक है। तो ये रहने वाला है और इसके साथ ही साथ हम लोग क्या करेंगे दोस्तों, इसके साथ ही साथ हम लोग क्वेश्चंस पे प्रैक्टिस करने वाले हैं, एक तरीके से समझ लो, ठीक है। क्वेश्चंस करने वाले हैं, यानी कि मजा आने वाला है बड़े स्तर पे आज, ठीक है, मजा आने वाला, बस ये समझ लीजिए क्विज। अब ये बताओ एक बार थम्स अप करके कि लास्ट में जो हम लोगों ने मल्टीप्लाई, अच्छा अब तक हम आपसे उम्मीद क्या कर रहे हैं वो बता रहे हैं। हमारी उम्मीद आपसे ये है कि आप मेरे दोस्तों एटलीस्ट तीस तक के क्यूब याद करके बैठे हो। मेरी उम्मीद आपसे यह है कि आपको चालीस तक की टेबल पूरी तरीके से तो नहीं, लेकिन तीस तक की तो एकदम रटी गई है, ऐसी हमारी उम्मीदें हैं। अगर सम, अगर हो चुकी है तो बता देना थम्स अप करके, नहीं हुई तो बता देना सर अभी तो नहीं हो पाई। चालीस तक के स्क्वायर आपको याद हो चुके हैं, हम ऐसी उम्मीद कर रहे हैं आपसे। अब चालीस के ऊपर के स्क्वायर और तीस से सौ के बीच में क्यूब, ध्यान रखिएगा। हाँ, ऐसा नहीं हम आपको मतलब गोल्ड मेडल के लिए नहीं, मतलब कि गणित के क्षेत्र में असीम योगदान देने के लिए माननीय रजत वर्मा जी को राष्ट्रपति के हाथों मेडल दिया जा रहा है, लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड नहीं। हम आपको उस लिए मैथ पढ़ा रहे हैं कि आप बैंकिंग एग्जाम के पैंतीस सवालों में अच्छा करके आए। मेरी बात समझना। तो क्यूब जो है बहुत खतरनाक ट्रिक नहीं है, लेकिन मजेदार ट्रिक बहुत है। जो बच्चे नए होंगे, नहीं पढ़ा है हमसे, वो भी देखेंगे, दिल खुश हो जाएगा आपका क्यूब की ट्रिक, ठीक है। मोदी जी क्या कह रहे हो आपकी रिकॉर्डेड उम्मीद में पानी फिर गया है सर, किस चीज की उम्मीद है भाई, अब पता नहीं किस लेवल की उम्मीद तुम लगा के बैठे हो, ईश्वर जाने। बहरहाल स्टार्ट किया जाए दोस्तों, कंटिन्यू करें अब हम। तो यहाँ पे सबसे पहला काम जो हम करने वाले हैं मेरे भाई, वो सबसे पहला काम स्क्वायर के बारे में शुरू करने वाले हैं। तो शुरू करें, एक बार हम सब करके बता दिया जाए। <clears throat> शुरू किया जाए भाई, ऑल ओके है ना? उम्मीद पर पूरी दुनिया कायम है। तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों आज का खेल। हम लोग सबसे पहले स्क्वायर के बारे में जानेंगे। आप सारे लोग जानते हो कि सबसे पहले बेसिक एक तरीका होता है स्क्वायर निकालने का, उन सारी संख्याओं का जिसके की लास्ट में पांच दिया गया है। तरीके हम दो तीन बताएंगे। सबसे पहले यहाँ पे तरीका एक लिख देते हैं, टाइप वन, ठीक है। एक एक करके आराम से देखते जाइएगा, नोट्स बनाइएगा सुंदर सुंदर अक्षरों में, सारी चीजें हम लोग सीख लेंगे। सबसे पहले, अच्छा ये बहुत बेसिक है, ये मैंने मल्टीप्लीकेशन ट्रिक में भी आपको बता दिया था। अब हम आप ही से उम्मीद करेंगे जल्दी से फटाक से बिछा देना, ठीक है। ना समझ है तो बता देना सर, नहीं समझ है एक बार रिपीट। मान लीजिए 65 का स्क्वायर निकालना है, 115 का स्क्वायर, हम अभी पहला टाइप है बेसिक वाला एकदम, ठीक है। मान लीजिए मैंने कह दिया, लिखा है 205 का स्क्वायर बताना है, फिर मैंने मान लीजिए कह दिया दोस्तों चलो कि 95 का स्क्वायर बताना है। तो ये एक बहुत ही मासूम सा अप्रोच होता है कि लास्ट में अगर 5 है तो हम लोग कैसे करते हैं, राइट। लास्ट में अगर 5 है दोस्तों तो कैसे करते हैं स्क्वायर का सबसे पहला टाइप, ठीक। तो यहां पे आप सबको पता है भाई कि कैसे करते हैं हम लोग। भाई आखिर में पांच है तो पांच का स्क्वायर तुरंत लिख दो। क्या लिखेंगे आप लोग, पांच का स्क्वायर 25 लिखोगे, पांच का स्क्वायर मेरे दोस्तों 25। फिर छह लिखा है, छह को नेक्स्ट नंबर से मल्टीप्लाई कर दिया 42। ये सब लोग 90, हम ये मान रहे हैं 90% लोग जानते हो, हम ये मान रहे हैं कि 90% लोग जानते हैं, ठीक है भाई।
ओके, अब थोड़ा और आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे लिखा हुआ दोस्तों फाइव फाइव का स्क्वायर कितना हो गया मेरे दोस्तों, आपने कहा 25 के बराबर। फिर लिखा हुआ 11, 11 की नेक्स्ट नंबर होती है 12, 11 को 12 से मल्टीप्लाई कर दिया 32 100 कितना आ गया 13225 के बराबर। अगला मेरे सामने दोस्तों लिखा हुआ फाइव फाइव का स्क्वायर कितना होता है मेरे दोस्त, आपने कहा 25 होता है। और फिर क्या किया मैंने, 20 है, 20 की नेक्स्ट नंबर क्या हो गई 21, मल्टीप्लाई कर दिया आ गया 420 के बराबर। ये मेरा आंसर आ गया 42025। ना समझ है बता देना, ठीक है। हाँ, स्टार्टिंग बिल्कुल जीरो लेवल से। अब देखते जाओ, फाइव लिखा हुआ फाइव का स्क्वायर 25। आज क्वेश्चन भी प्रैक्टिस करने, ध्यान रखिएगा, क्वेश्चन भी करने आज आपको। नाइन की नेक्स्ट नंबर टेन होती है, मल्टीप्लाई कर दिया नाइन जीरो टू फाइव। समझ आ गया तो एक बार थम्स अप मार देना सब लोग, या आपकी लाइक्स की संख्या भी बता देगी कि हाँ आपको समझ आ गया। किसी को अगर इसमें अड़चन हो कोई, मुझे पता है नाइन्टी परसेंट लोग इसको जानते होंगे, सबने कर दिया, हाँ तो तूफान के तरीके से कमेंट में आंसर बताओ। चलिए, तो टाइप वन था। अब आता, आते हैं हम लोग, एक बात ध्यान रखना, हम आपके सामने सारे अप्रोचेस वही बताएंगे जो प्रैक्टिकल होंगे, जो प्रैक्टिकली आप कर सकते हो, प्रैक्टिकली आप परफॉर्म करेंगे, उन्हीं अप्रोचेस का हम आपके सामने डिस्कशन करेंगे। हम आपके सामने कोई रटाने वाली चीज नहीं करेंगे जिसको रटो तभी आपका होगा, क्योंकि रटने वाली चीज आप लाइव पर एग्जाम में परफॉर्म नहीं करते या फिर प्रैक्टिस के दौरान भी नहीं परफॉर्म करते। रटने वाली चीजें, सीखने वाली चीजें जो आसानी से हैबिट में उतर जाए, उन्हीं को आप परफॉर्म करते हो। सेकंड टाइप एकदम जनरल, मान लीजिए जनरल हमारे सामने किसी भी जनरल नंबर का स्क्वायर निकालना है तो हमें अप्रोच सही पता होनी चाहिए ना दोस्तों। आइए अप्रोच सीखते हैं हम लोग। मान लीजिए मैंने कह दिया कहीं पे लिखा है 87, इस 87 का स्क्वायर बताना कितने, अच्छा एक बार पहले कमेंट बॉक्स में बता दो कितने लोग स्क्वायर जानते हैं जल्दी निकालना। ये क्लास डेली चलता है, हाँ देखो कमेंट बॉक्स में पिन किया है फिर भी बच्चा पूछ रहा है। आप बताओ मेरे दोस्तों कितने लोग जानते हैं स्क्वायर जल्दी निकालना, हम देख लेंगे, अंदाजा लगा लेंगे ना क्राउड। <clears throat> बहुत शानदार, ज्यादातर लोग जानते हैं। ओके, थोड़ा स्पीड के साथ शेयर किया जाए दोस्तों, आज परफॉर्म करना, आज आपकी स्पीड का चेकअप भी होगा, ध्यान रखना। एक क्लास दो क्लास हम सिखा चुके हैं, थोड़े उस उन्हीं पे आधारित छोटे छोटे सवाल ही होंगे। हम नहीं मान रहे एक्सपर्ट बन गए हो आप, लेकिन ये है कि थोड़ा बहुत आ, आ गया है आप, आपका आइडिया। चलो शुरू करते हैं। मान लीजिए 87 का स्क्वायर कहा गया, तो सबसे पहले इन दोनों नंबर्स को दो डिजिट में ब्रेक कर लो। हमने कह दिया 87, ये लिखा हुआ 8, मतलब 7 को अलग 8 को अलग। तो पहला काम क्या करना है, 7 का स्क्वायर मैंने लिख दिया 49, फिर 8 का स्क्वायर कितना होता है 64 एज इट इज। क्या किया सबसे पहले नंबर्स को अलग अलग माना और स्क्वायर करके दो डिजिट में लिखना है, ध्यान रखिएगा दो डिजिट में लिखना, 7 का स्क्वायर 49। फिर अगला काम क्या कि इनको कर लो आपस में मल्टीप्लाई, मल्टीप्लाई किया आठ गुणे सात छप्पन, छप्पन दूना कितना हो गया, आपने कहा 112। पहला प्लेस छोड़ के लिख दो 112। हम प्रैक्टिकल चीजें आपके सामने डिस्कस कर रहे हैं, आसानी से हैबिट में उतर जाएंगे। यहां पे कितना हो गया 9 हो गया, ये हो गया 6, 4 और 1 मिलके 5, 7 और 1 मिलके 6। बोलो सही है? नहीं समझ आया कोई बात नहीं, हाँ भाई एक बार में थोड़े समझ आ जाता है, जिसको पहले से पता है उसे वही कहेगा कि हाँ सर क्यों बता रहे हैं, ये सब छोटी छोटी चीजें हैं। हाँ तो भाई ठीक है, आपके लिए छोटी छोटी चीजें, आप अपना, अपना टाइम याद करो जब आपने मैथ शुरू की थी, है ना, तो उनके बारे में सोचो, उन बच्चों के बारे में जो अभी शुरू कर रहे हैं। क्लियर इतना डन? चलिए बहुत शानदार। नेक्स्ट आते हैं। मान लीजिए मैंने आपसे कहा लिखा हुआ है 93 और 93 का स्क्वायर बताओ। जनरल अप्रोच, बिल्कुल सा, सादगी भरा एकदम, ठीक है भाई, बिल्कुल सादगी भरा।
तो नाइन लिखा है, थ्री लिखा है, हमने कहा नाइन का स्क्वायर कितना हो जाएगा, आपने कहा एट्टी वन। एक बात ध्यान रखना, जिनको भी मेरी मेंस वाली क्लासेस ज्वाइन करनी है, मेंस की क्लासेस स्टार्ट हो चुकी हैं। तीन घंटे मेरी डेढ़ घंटे अलग चल रही है, डेढ़ घंटे DI cracker high level DI का डिस्कशन, डेढ़ घंटे वो बिगिनर्स जितने हैं बिल्कुल भटकना मत उसके आसपास, क्योंकि फिर अगर बिगिनर हैं आप और वो डीआई क्रैकर की क्लास आपने देख ली तो डीआई से नफरत हो जाएगी, है ना। हाँ, कि मतलब ये सब होता है ना, एक स्टेज आती है माइंड जब सुन्न पड़ जाता है, ठीक है। तो जिनको मेंस वाली क्लासेस ज्वाइन करनी है वो ज्वाइन कर सकते हैं, वाई वन सेवन नाइन मेरा कोड है, अप्लाई करके ज्वाइन कर लेना। बहरहाल <clears throat> यहाँ पे कंटिन्यू करते हैं। थ्री का स्क्वायर नहीं, मैंने याद सोचे याद दिला दें आपको। तो थ्री का स्क्वायर हमने देखो जीरो नाइन लिखा, क्यों जीरो नाइन लिखा, क्योंकि मुझे दो डिजिट में लिखना था, है ना। अब इसको मल्टीप्लाई कर नौ गुणे तीन सत्ताईस, सत्ताईस दूना कितना हो जाएगा, आप कहोगे फिफ्टी फोर के बराबर। पहला प्लेस छोड़ के लिखना है दोस्तों, फिफ्टी फोर लिख दिया। आगे आपका आंसर नाइन फोर इक्यासी और पांच मिलके हो गया छियासी, आठ छह चार नौ। अभी कितने लोग को नहीं आया, एक बार कमेंट बॉक्स में बताया भाई, और अगर आ चुका है तो बोल दो यस सर डन, आ चुका है तो बोल दो डन। <clears throat> मुझे उम्मीद है ज्यादातर लोग को समझ आ गया होगा, ठीक है। हाँ भाई डन। चलिए अभी एक दो एग्जांपल और ले लेते हैं भाई, किसी के मन में आ रहा गुरुजी तीन डिजिट, पहले एक दो एग्जांपल और ले लेते हैं। चलो यहाँ पे हम तीन एग्जांपल ऐसे बना लेते हैं कैटेगरी, यहाँ पे तीन एग्जांपल हो जाएंगे, ठीक है। तो तीन एग्जांपल देने वाले हैं, यहाँ पे पूरा एकदम सांसें थाम के रोक के एकदम देखना कि हाँ अब की बार पकड़ लेना है। तीन एग्जाम्पल करने वाले हैं। देखो मान लीजिए मुझे स्क्वायर निकालना था सिक्सटी नाइन का स्क्वायर निकालना था, मैंने कहा बहुत ध्यान से हम समझा कर रहे हैं, बस देखते जाना आप आराम आराम से। दोनों डिजिट को मैंने अलग किया, मैंने कहा नाइन का स्क्वायर दो डिजिट में, हालांकि दो डिजिट में होता ही है, एटी वन लिख दिया। सिक्स का स्क्वायर दोस्तों मैंने कहा दो डिजिट में थर्टी सिक्स लिख दिया। इनको किया आपस में मल्टीप्लाई तो छह गुणे नौ चौवन, चौवन दूना होता है एक सौ आठ। इस एक सौ आठ को एज इट इज पहला प्लेस छोड़ के एक सौ आठ एज इट इज मेंशन कर दो, आपका जवाब आ गया एक आठ आठ सोलह छह एक सात तीन एक चार फोर सेवन सिक्स वन। डन। किसी को ऐसा तो नहीं कि समझने में दिक्कत आ रही है, अगर वो बिगिनर है जानता है तो कोई बात नहीं, अगर बिगिनर तो ऐसा समझने में दिक्कत तो नहीं आ रही ना, स्मूथली लेके चल रहे हैं। डन डना डन डन, बहुत शानदार, गजब भाई। अब आ जाते हैं अगले एग्जाम्पल पे। मैंने आपसे कहा भाई आपको स्क्वायर, अब तीन डिजिट लेके आ जाते हैं भाई। मान लीजिए किसी को लग रहा हो तीन डिजिट में काम करेगा कि नहीं, मैंने कहा लिख दिया मैंने बेटा एक सौ तेईस। अब बताओ एक सौ तेईस का स्क्वायर निकाल रहे हैं हम लोग, है भाई। हमने कहा बताओ 123 का स्क्वायर। अब ध्यान से देखो, एक छोटा सा छोटा सा कहानी देखो आप। हमने कहा बेटा आप यूनिट डिजिट को अलग मानो और बाकी जितना बचा उसको सिंगल डिजिट कंसीडर कर लो, यानी यूनिट डिजिट को सिंगल डिजिट कंसीडर किया, जो बाकी बचा उसको सिंगल डिजिट कंसीडर कर लिया। तो भाई तीन का स्क्वायर कितना होता है, आपने कहा जीरो नाइन, और बारह का स्क्वायर कितना होगा 144 के बराबर। बारह का स्क्वायर 144 हो जाएगा, कहो हाँ हो जाएगा, जबरदस्त भाई शानदार। अब इसके बाद कर लो इनको मल्टीप्लाई, तो हमने इनको कर लिया आपस में मल्टीप्लाई, बारह गुणे तीन छत्तीस दूना होता है आपका बहत्तर, सेवेंटी टू। पहला प्लेस छोड़ के लिख दो मेरे दोस्त सेवेंटी टू, और आपका आंसर आ जाएगा खूबसूरती के साथ नाइन हो गया, टू हो गया, एक सौ चौवालीस सात मिलके एक सौ इक्यावन हो गया। कर ले जाओगे, तीन डिजिट भी उसी अप्रोच से बिल्कुल स्मूथली कर ले जाओगे। अब एक एग्जाम्पल दे रहे हैं और हम देखेंगे आपका कमेंट बॉक्स, ठीक है।
चलिए तो एक एग्जाम्पल दे रहे हैं हम आपके सामने। हमने कहा भाई आपके सामने, अच्छा 40 तक के स्क्वायर तो रटे हुए हैं ना, ठीक है। मैंने आपके सामने, चलो आपके सामने लिख दिया भाई, मैंने कहा चलो लिखा है 176 का स्क्वायर। बताओ 176 का स्क्वायर कितना होगा जल्दी से। सारे लोग <clears throat> जिनको मैथ से नफरत तक होती है वो सारे लोग इस बैच से सीख सकते हैं बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। आप बताओ 176 का स्क्वायर, बोलो जल्दी फटाक से, और थोड़ा खींच के शेयर वगैरह भी करें आप सारे लोग, ऐसे हम आपसे उम्मीद कर रहे हैं मेरे दोस्तों जी। नमस्कार नमस्कार मनु जी, हम देख रहे हैं कितना जल्दी आप इसका आंसर बताते हैं। अच्छा जिंदाबाद जिंदाबाद बाबा जिंदाबाद। हाँ यार बाबा बहुत टाइम हो गया मतलब, हाँ, अभी बाबा बोल सकते हो, कहा है कि <laughs> सर्दी वर्दी हुई तो बाबा बाबा सही है जी। <clears throat> कितना आंसर आ रहा है बेटा? ये पंद्रह एक सौ उनतीस कहाँ से निकाल दियो? अच्छा एक सौ तेईस वाला निकालो। चलिए तो तीस नौ सौ छिहत्तर बताया जा रहा भाई, अंकित राणा जी ने बताया है, ठीक है, शिल्पी जी ने बताया है, सोनाली शर्मा, प्रियंका जी ने बताया है। क्या बात है भाई, बहुत शानदार। तो कहने का मतलब तरीका समझ गए हैं आप सारे लोग, हैं भाई। हमने कहा यूनिट डिजिट को अलग कंसीडर कर लिया है भाई, हमने कहा यूनिट डिजिट को हमने अलग कंसीडर कर लिया, बाकी जितना बचा उसको मैंने अलग कंसीडर कर लिया। तो फिर फिर क्या हुआ, हमने कहा छह का स्क्वायर लिख दो भाई, आपने कहा ठीक है गुरुजी लिख दिया छह का स्क्वायर छत्तीस। हमने कहा भैया लिख दो एक बार सत्रह का स्क्वायर, तो अब याद होना चाहिए, मैंने कहा चालीस तक याद कर लो, सत्रह का स्क्वायर कितना होता है, आपने कहा टू एट्टी नाइन गुरुजी, हम कहे ठीक है, है भाई 289 हो गया। अब इसके बाद वाला स्टेप हमने कहा मल्टीप्लाई कर लो इनको, 17 छक्के 102 गुणे दो कितना हो जाएगा 204। हमने कहा ठीक है, इसी 204 को ला करके डायरेक्ट चिपका दो, पहला प्लेस छोड़ के 204 लिख दिया, ऐड कर दिया, 6 हुआ, 4 और 3 मिलके 7, यहाँ पे 9, 28 और 2 मिलके 30, 30,976। और इस तरीके से तकरीबन 8 से 10 एग्जाम्पल के साथ हम ये उम्मीद कर रहे हैं कि अब आप किसी भी नंबर का स्क्वायर निकालने में सक्षम हो चुके हैं। सही है हम? थम्स अप या लाइक आपकी इच्छा पर निर्भर करता है। सही है हम? किसी भी नंबर का स्क्वायर 2 सेकंड के अंदर ठोक दोगे आप? थम्स अप या लाइक आपके इच्छा पर निर्भर करता है, ठोक देंगे मेरे दोस्तों। चलिए बहुत शानदार, तो ये स्क्वायर की कहानी खत्म हो गई। हम ये मान के चल रहे हैं, जितना सिखाते चल रहे हैं हम ये मान के चलेंगे उतना आपने देख लिया, उतना आपने सीख लिया। अगला पॉइंट क्यूब का है, ठीक है, अगला पॉइंट है क्यूब का, बिल्कुल सब लोग एग्री कर रहे हो, ठीक है भाई। तो अगला पॉइंट है क्यूब का, बहुत पोलाइटली देखना क्यूब, इसके तुरंत बाद क्वेश्चन स्टार्ट हो जाएंगे। बहुत ही पोलाइटली देखना, इसके तुरंत बाद क्वेश्चन स्टार्ट हो जाएंगे। तो देखना शुरू करें क्यूब कैसे करते हैं। सबसे पहले बहुत ही बेसिक नंबर का क्यूब, जैसे कि मैंने लिख दिया, आपको निकालना है सपोज 14 का क्यूब। जैसा आपने स्क्वायर वाला तरीका देखा था उसी पैटर्न पे हम आपको बताने वाले हैं, तो मजा आ जाएगा, बस ध्यान से देखते चलना। लिमिटेशन है, आप बहुत बड़ी नंबर का क्यूब नहीं निकाल पाएंगे इस तरीके से, लेकिन खुद याद करो कि आपसे कभी क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हो, इतना दिन से मैथ पढ़ रहे हैं आप, कभी ऐसा आपके सामने हुआ कि भाई आ गया हो 248 का क्यूब निकालो वरना आपसे सवाल नहीं सॉल्व होगा। ऐसी तो जरूरत नहीं पड़ती ना, अपनी जरूरत पे फोकस करें।
कभी ऐसा आता है कि भाई चलो 199 का क्यूब निकालो वरना सवाल ही नहीं सॉल्व होगा, ऐसा तो नहीं होता। अगर कभी क्यूब की जरूरत भी पड़ती है तो छोटे नंबर की ही जरूरत पड़ती है, तो 100 के अंदर का नंबर का क्यूब आप इजीली निकाल सकते हैं इस मेथड से। अब देखो मेथड तरीका, तरीका एकदम शानदार है, जैसा कि आपने स्क्वायर निकालना उसी तरीके से है। अब यहां पे भी मैंने कहा इसको अलग अलग एज्यूम कर लें आप, ठीक है। तो चार का क्यूब कितना होता है? चार का क्यूब होता है चौसठ, लेकिन ध्यान रखना तीन डिजिट में इस बार लिखना है, दो डिजिट से काम नहीं चलेगा। अब की मुझे तीन डिजिट में लिखना है, तो चार का क्यूब होता है दोस्तों 64, लिख दिया मैंने चार का क्यूब चौसठ। अभी क्या है यहां पे लिखा है वन, वन का क्यूब भी तीन डिजिट में लिख दो, आपने कहा जीरो जीरो वन लिख दिया, ठीक है भाई। अब इसके बाद स्क्वायर वाले में क्या करते हैं आप, अब इसके बाद क्या करते हो आप, इसके बाद इनको मल्टीप्लाई करते हो आपस में, कर दिया मल्टीप्लाई, एक चौके चार, चार गुणे तीन बारह कर दिया। अब एक काम अभी तक स्क्वायर में क्या करते थे, उसी को उठा के डायरेक्ट पुट करते थे, बोलो हाँ, स्क्वायर में इसी नंबर को डायरेक्ट लिखते थे, बस यही पे थोड़ा सा रुकना है, इस नंबर को एक बार वापस मल्टीप्लाई करना है ओरिजिनल नंबर में, अब जो आए वो चिपका दो। यही काम करना है एक्स्ट्रा कि मल्टीप्लाई किया कुछ आया, वापस रिटर्न होके मल्टीप्लाई कर दो ओरिजिनल नंबर में, जो आए चिपका दो। बारह और चौदह का मल्टीप्लाई करना है, अल्टरनेट नंबर है यार, तेरह का स्क्वायर माइनस वन, बारह चौदह को मल्टीप्लाई करना, तेरह स्क्वायर माइनस वन कितना एक सौ अड़सठ, लिख दिया एक सौ अड़सठ, ऐड कर दिया चार छह आठ चौदह, चार कैरी एक के बराबर छह एक सात और एक और एक मिलके दोस्त, जय हिंद जय भारत। आप में से बहुत सारे बच्चों को याद था, लेकिन ये एक रहा हमारा अप्रोच समझाने का तरीका, देख लिया आप सब लोगों ने, समझ गए, बहुत विशेष अंतर नहीं है ना स्क्वायर और क्यूब में, उसी तरीके से है। चलिए एक और एग्जांपल लेते हैं दोस्तों, एक और एग्जांपल समझ आया कि नहीं, एक बार भाई थम्स अप करके बताया जाए थोड़ा जल्दी जल्दी, चलो कोई बात नहीं। एक और एग्जांपल लेते हैं। मान लीजिए मैंने आपसे कह दिया दोस्तों, लिखा हुआ है 16 का क्यूब निकालना है, चलो 16 का क्यूब निकालते हैं, पहले छोटे छोटे एग्जांपल हम निकालते हैं 16 का क्यूब। करना क्या है, नंबर्स को अलग अलग एज्यूम किया, छह का क्यूब कितना होता है, आपने कहा गुरुजी होता है छह का क्यूब 216। फिर मैंने कहा अच्छा बताओ बेटा वन का क्यूब कितना होता है, आपने कहा गुरुजी जीरो जीरो वन, हमने कहा यहां तक भी सही रहा। अब इसके बाद क्या, फिर कहा आपने गुरुजी ने आपने ये सिखाया है कि इन दोनों को आपस में मल्टीप्लाई कर लेते हैं, तो छह कम छह, छह गुणे तीन कितना आ गया अट्ठारह, अट्ठारह आ गया। फिर मैंने कहा भैया इसी नंबर को डायरेक्ट मत लिखना क्यूब में, आप इसको वापस इसमें मल्टीप्लाई कर लो और उसके बाद जो आए वो लिख लो। बड़ा बहुत बहुत बारीक सा अंतर है आपके सामने दोस्तों। हमने कहा अट्ठारह सोलह को मल्टीप्लाई करो, आपने कहा गुरुजी सोलह अट्ठारह तो अल्टरनेट नंबर है, हम तो ट्रिक लगा दें, मल्टीप्लिकेशन ट्रिक मैंने सीखी अभी क्या कि बीच का नंबर सत्रह, सोलह के बाद अट्ठारह था ना, उनको मल्टीप्लाई करना है। सत्रह का स्क्वायर माइनस वन, सत्रह का स्क्वायर दो सौ नवासी होता है, पहला प्लेस छोड़ के लिख दिया दो सौ अट्ठासी, कर दिया भाई छह आठ एक नौ आठ दो दस दो एक तीन एक चार चार हजार छियानवे। अब तक की कहानी में अगर आपको कुछ ना समझ आया है तो कमेंट बॉक्स में स्वतंत्र हैं आप अपनी बातें रखने के लिए।
बस ये है कि जो आपसे उम्मीद कर रहे हैं उस उम्मीद पे भी खरे उतरो यार, थोड़ा शेयर वगैरह लाइक वाइक ठोकते रहो, थोड़ा एनर्जी मेंटेन रहनी चाहिए, है कि नहीं? तो लाइक वाइक शेयर वगैरह ठोकते रहो। क्यूब के बाद तुरंत क्वेश्चंस हैं, देख लो एक बार, क्वेश्चंस लगे हुए हैं। अब इसके बाद परफॉर्म करना है 25 सवाल ऐठ के एकदम स्पीड टॉप गियर में, बड़े छोटे छोटे सवाल हैं आप, है ना, अभी स्टेज वाइज ही लेके चल रहे हैं तो छोटे छोटे सवाल हैं। तैयार सारे लोग ना? इतना हो गया और आगे बढ़ते हैं दोस्तों। अभी तो पूरा, और अभी तो दो नंबर छोटे छोटे का क्यूब दिखाया मैंने। अब इसके बाद, अब इसके बाद बतियाते बहुत हो, हाँ बतियाते बहुत हो तुम लोग। अच्छा कुछ लोग तो इतना खास खास बतियाने लगते हैं, मतलब कि ऐसा <clears throat> है ना कि मोबाइल नंबर वगैरह लिख के, मतलब कुछ बच्चे ऐसा करते हैं, मोबाइल नंबर वगैरह लिखे देंगे कमेंट बॉक्स में कि प्लीज़ कोई कॉल कर दो, मतलब प्लीज़ प्लीज़ कोई तो कॉल कर दो एक बार, ऐसा। तो ऐसे छात्रों से मतलब बहुत ज़्यादा हमदर्दी टाइप में होती है, सहानुभूति जिसको कहते हैं, सिंपैथी। मतलब लगता है कि मतलब बताओ पढ़ने की उम्र में अगर जितना दिमाग यहाँ सब में लगा रहे हैं कि कैसे किया जाए, अगर इसका 10% दिमाग ये इस पे लगा दे कि सिलेक्शन कैसे पाया जाए, तो इनकी सारी दिक्कतें दूर हो जाएं। तो थोड़ा फोकस इधर रहे तो शायद आप अपनी <clears throat> साजिश में कामयाब हो पाए। आइए आगे कंटिन्यू करते हैं, देखो ध्यान से। तो एक और नंबर लेते हैं दोस्तों। मान लीजिए मैंने आपसे कह दिया, लिखा है 24 और इसका क्यूब निकालना है, 24 का क्यूब, ठीक है। तो 24 का क्यूब निकालना है, हम क्या करेंगे, हमने कहा इनको अलग अलग मान लो। सब लोग बताओ फटाफट से, 24 का क्यूब निकालना है। तो यहां पे जरा देखो, 4 का क्यूब कितना होता है दोस्तों, 64 होता है। 4 का क्यूब कितना होता है, 64 होता है। अच्छा 4 का क्यूब 64 होता है, तो अब ये बताओ जरा ये क्या हो गया, क्यों लिखा हमने 3 डिजिट में, क्योंकि क्यूब कर रहे हैं तो 3 डिजिट में लिखना है हमें। अच्छा जी, अब 2 का क्यूब बता दो कितना होता है, तो आपने कहा 2 का क्यूब गुरुजी 008 होता है। यहां तक भी कहानी क्लियर है, ओके। अच्छा एक बात बताओ, यहां तक भी कहानी क्लियर हो गई, इसके बाद वाला स्टेप क्या बताया था गुरुजी ने, इसके बाद इनको करना है आपस में मल्टीप्लाई। कितना आ गया, 2 गुणे चार, आठ गुणे तीन, चौबीस आ गया। और मुझे क्या करना है, इसी 24 को एक बार वापस मल्टीप्लाई करना है इस 24 से। 24 का स्क्वायर होता है 576, 576 लिख दिया दोस्तों, ऐड कर दिया 4 6 6 12, 2 कैरी 1 के बराबर 7 और 1 मिलके 8, 8 और 5 मिलके 13,824 मेरा आंसर आ चुका है। आपकी जरूरतें इस मेथड से हो जाएंगी पूरी, इतना वादा रहा मेरा। आपकी जो जरूरतें हैं वो इस मेथड से पूरी हो जाएंगी। एक ही स्टेप इसमें अलग से करना पड़ता है और वो इसको मल्टीप्लाई करना, यही स्टेप थोड़ा सा बड़ा होता है, लेकिन इसमें बिल्कुल उठा के देख लेना आप, जितने भी मेथड आप क्यूब निकालने के देखेंगे, जितने भी मेथड आप चाहे देख लो, सब उठा उठा के आपको खुद रियलाइज हो जाएगा कि हाँ यार हमारी जरूरतें सारी इससे हो जाती हैं और सबसे शानदार अप्रोच हमारा यही है। अगर आपको भी महसूस हो रहा हो दोस्तों तो एक बार आपकी लाइक की बस दरकार है। जितने भी छात्रों ने अभी तक लाइक नहीं किया, प्लीज एक बार सेशन को लाइक जरूर टच करें। आइए दोस्तों एक और एग्जांपल लेते हैं और इसका हम आप सारे लोग बताओगे। हमने लिखा तो 34 का क्यूब, बताओ जल्दी 34 का क्यूब क्या होगा फटाक से। चलो यही मल्टीप्लाई करने वाला एक एक्स्ट्रा स्टेप है। अब इसका जल्दी से आंसर बताया जाए फटाक से, शाबाश। कितना आ रहा है आपका आंसर? अभी तक तो नहीं आया। नॉलेज बाइट्स कह रहे हैं रिपीट सर। ओके बेटा, देखो क्या करना है, बहुत ध्यान से देखो। बहुत खतरनाक लिखा था ना लड़के, आर कई बार, पी अलग कई बार, टी अलग कई बार, मुझे लगा मतलब बहुत चीख के बोल रहा है लड़का। देखो अब ध्यान से बेटा क्या करना है, सबसे पहले दोनों नंबर को अलग अलग मान लो डिजिट, ठीक है। फिर चार का क्यूब उठा के चिपका दो, कितना हो गया चार का क्यूब चौसठ। फिर क्या करोगे, तीन का क्यूब कितना होता है, आपने कहा सत्ताईस, यानी जीरो टू सेवन लिख दिया। फिर इसके बाद आप करेंगे इसको मल्टीप्लाई, मल्टीप्लाई किया तीन गुणे चार बारह, बारह गुणे तीन कितना हो गया, आपने कहा छत्तीस। और छत्तीस और चौंतीस को अगर मल्टीप्लाई करना है, और किसी ने अगर जल्दी से मल्टीप्लाई नहीं किया, मुझे जबान पे एकदम आंसर नंबर चाहिए सबके। मल्टीप्लीकेशन ट्रिक में खूब सिखाया है इस चीज को। दो अल्टरनेट नंबर को मल्टीप्लाई करना हो तो कैसे करते हो भाई, फटाफट से आंसर बता दो ना। इसे हम कहते भाई लिखा है चौहत्तर मल्टीप्लाइड बाई छिहत्तर, हमने आपके सामने कह दिया लिखा भाई कुछ भी लिख दिया, माने मान लीजिए 79 मल्टीप्लाइड बाई 81, मैंने आपके सामने लिख दिया भाई क्या 94 मल्टीप्लाइड बाई 96। एक सेकंड में इन सबका आंसर चाहिए। मल्टीप्लीकेशन ट्रिक काहे सिखाए हम, आरती उतारने के लिए थोड़े सिखाए उसको। भाई हमें 36 और 34 को मल्टीप्लाई करना है, हम क्या करेंगे, बीच की नंबर कितनी है 35, 35 का स्क्वायर कितना होता है 12 25, और 12 25 में से एक घटाओगे आ जाएगा 12 24, पहला प्लेस छोड़ के लिख दो 12 24 मेरे दोस्तों, और खटाक से इनको ऐड करो 4 6 4 10 2 1 3 7 2 9 2 1 3 उनतालीस हजार तीन सौ चार आपका आंसर। बोलो जय हिंद जय भारत। हो गया खत्म, डन, आ गया उनतालीस तीन सौ चार, बिल्कुल शानदार। इस तरीके से आप इनको प्रैक्टिस करें मेरे दोस्तों, यही एक स्टेप बड़ा होता है, इसी पे आपको थोड़ा सा काम करना पड़ेगा। और मल्टीप्लाई का है, मल्टीप्लाई ट्रिक सीखे तो हो, इन सब का बताओ जल्दी। चौहत्तर छिहत्तर को मल्टीप्लाई करना क्या है, बीच की नंबर 75 और 75 का स्क्वायर कैसे, अरे पांच का स्क्वायर 25, सात आठ छप्पन, छप्पन पच्चीस में एक घटा दो, छप्पन चौबीस आंसर। एक बार करवा चुके ना बेसिक इन सबको, अब ठोक के आंसर करो। उन्यासी इक्यासी दिख रहा है, बीच का नंबर 80, 80 का स्क्वायर चौसठ सौ, चौसठ सौ में एक घटा दो, तिरसठ निन्यानवे आपका आंसर, ठीक है। चौरानवे छियानवे को मल्टीप्लाई करना, बीच का नंबर क्या होता है, बीच का नंबर कितना 95, 95 का स्क्वायर 90 25, 90 25 में एक घटाओ, 90 24 आपका आंसर। तो मेरे दोस्तों आज के बेसिक पॉइंट्स के अंतर्गत हम लोगों ने स्क्वायर और क्यूब को रखा था और उन चीजों को हम सीख चुके हैं। स्क्वायर और क्यूब पे आधारित कुछ सवाल, परसेंटेज से, थोड़े बहुत फ्रैक्शन से, इन सब से मिला जुला करके एक छोटा सा आपके सामने हम यहाँ पे सवालों का सिलसिला स्टार्ट करने वाले हैं। तकरीबन 15 से 20 सवालों को परफॉर्म करना है। जो बेसिक पॉइंट्स हम सीख रहे हैं उन पे कैसे काम किया जाए, तो सारे लोग तैयार हैं तो एक बार भाई थम्स अप कर दिया जाए। और बस अब खींच के एक बार शेयर करो, क्योंकि अब आपकी प्रतिभा का प्रदर्शन करने का वक्त आ चुका है। टाइमर के साथ आपको उड़ाना है, जैसे यूजुअली आप सब करते हैं, करते रहे ना इसके पहले पेपर वगैरह में।
उस टाइप में अब करना है एकदम। कंपटीट करिएगा एक दूसरे को, जितने भी बिगनर्स हैं घबराए ना, ठीक है। अभी बस बहुत पोलाइट पोलाइट सवाल है, बहुत आप नॉर्मली कर सकते हैं। कोशिश करिएगा रिदम बांधने की अभी से ही। नोटिफिकेशन SBI Clerk का कभी भी आ सकता है, तो थम्स अप कर दिया जाए भाई एक बार कमेंट बॉक्स में बूम सा मचाए, उसके बाद शुरू करते हैं आज, आज का खेल। इंतजार कर रहे हैं आपका, किया जाए भाई जल्दी से, फिर शुरू करते हैं ताबड़तोड़। स्टार्ट। चलिए तो शुरू करते हैं आज का खेल। पहला सवाल आपके स्क्रीन पे, जोड़ने घटाने वाला, दक्ष फाइव वाले जितने बच्चे होंगे, आज मैंने बताया था कि आपको कैसे खट से आंसर करना है। जोड़ने घट, पहले तीन चार सवाल जोड़ने घटाने पे, इसकी तो कुछ अप्रोचेज आप जाने। Timer, time up, time up समाप्त। तो अगर तरीका पता है तो आप इसका आंसर डायरेक्ट मार्क कर रहे होंगे ऑप्शन सी। अगर आपको तरीका पता है मेरे दोस्तों तब, तरीका नहीं पता तो फिर कोई बात थी नहीं, तरीका नहीं पता तो कोई बात थी नहीं, लेकिन अगर आपको तरीका पता है तो आप तुरंत के तुरंत दोस्तों आंसर मार्क करेंगे। अभी आंसर किसी का दिख नहीं रहा मुझे कमेंट बॉक्स में। चलिए बहरहाल अब कैसे हमने किया इसको सॉल्व, जरा वो देखें मेरे दोस्तों। आप देख पा रहे हो यहाँ पे बहुत छोटी सी बात है ये, आप देख पा रहे हो चार चार डिजिट में क्या है दोस्तों, नौ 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 ऐसे लिखा है और यहाँ पे सात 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 लिखा है। आपको पता है कि हर एक नंबर जा जाके इधर घटेंगे भाई, हर एक नंबर अपने आप में घटेगा, आप तरीके से ही घटाओगे, ऐसा तो नहीं करोगे ना कि आप नौ हजार नौ सौ निन्यानवे में सात घटाने चले जाओगे, आएगा आंसर वही, लेकिन आप तरीके से घटाएंगे। फिर अब इस यहाँ पे देखो सात नौ से घटेगा, तो आपको ऐसा दिख रहा है यहाँ पे बोर्ड मास का भी कुछ है ना, एक बिगिनर के पॉइंट ऑफ व्यू से बोर्ड मास वगैरह की समझ कैसे इंप्रूव करनी है, कैसे गलतियां गलतियों से बचना है, उन सब का यहाँ पे हम आज जिक्र करने वाले हैं। तो जब इन सबको ला करके घटाओगे तो आपको ऐसा, भाई ये नंबर इस साइड आएगी बराबर के तो घट जाएगी, सबके साइन बदल जाएंगे। तो आपको ऐसा लग रहा है ना कि बेसिकली ये आ कैसे जाएगा, वो कुछ इस टाइप में आ जाएगा। दिख पा रहा है, दिख, दिख रहा है सबको दोस्तों, ये कुछ इस टाइप में आएगा कि नहीं आएगा बताओ, ऐसे आएगा। नौ में सात घटाएंगे और अगर इसमें से हम दो कॉमन ले लें, दो मल्टीप्लाइड बाई, तो आपको ऐसा लग रहा है ना दोस्तों कि बेसिकली ये ये लिखा हुआ है, ऐसे लिखा हुआ है, है ना, ऐसे। अब जब इनको ऐड करोगे आप तो देखो क्या आएगा भाई, एक एक दो, दो एक तीन, तीन एक चार, आखिरी वाला चार हो जाएगा। फिर यहाँ पे क्या हुआ, वो एक गायब हो गया। अब यहां से जोड़ोगे आप, इनको जोड़ोगे यहाँ पे तीन आएगा, फिर अब दो दो ही डिजिट था वो गायब हो गया, यहाँ पे कितना आ जाएगा, दो आ जाएगा, यहाँ पे कितना लिखा एक आ जाएगा, बगल में दो से मल्टीप्लाई लिखा, आपका आंसर आ गया, आ गया ना आपका आंसर, ठीक है भाई, सी ऑप्शन। अब कहने का मतलब लॉजिक हमारा ये कहता है कि जब भी मेरे पास इस टाइप की चीजें आ जाएं, जैसे लिखा है चार, पांच बार एक लिखा हुआ है, आप मैक्सिमम देखें पांच बार एक है, फिर चार बार एक है, ठीक है भाई, फिर हमारे सामने देख रहे हैं कि तीन बार एक है, फिर दो बार एक है, फिर एक बार एक है, कुछ मत सोचो, डायरेक्ट ऐसे लिख दो एक दो तीन चार पांच, मैक्सिमम देख लो बस क्या लिखा हुआ है उसी टाइप में बिछा दो आप।
पांच बार ये मैक्सिमम था, पांच बार लिख दिया। आठ बार मैक्सिमम वन है, आप आठ बार एक दो तीन चार पांच छह सात आठ लिख दो, कहानी खत्म। इस टाइप पे हमें करना है मेरे दोस्तों, ठीक है। तो ये रहा नॉर्मल। अब देखो ये सब है आपके जो आप simplification में टकराते हैं, तो इन सब पे कैसे पकड़ बनानी है, आप डायरेक्ट आंसर कैसे मार्क करेंगे, उन पे फोकस करना शुरू करते हैं। टाइमर स्टार्ट होता है, इसका भी आंसर आप तुरंत मार्क कर सकते हैं। जरा देखते हैं कैसे। दो चार छह आठ, अंकुश मुखर्जी, क्या बात है भाई, अंकुश मुखर्जी, थोड़ा शेयर वगैरह करो भाई। हम्म तो ये पूरी की पूरी कहानी लिखी हुई है। अब ध्यान से देखें, इसका आंसर अगर मुझे मार्क करना होता तो यहां से शुरू करते हम। हम कुछ ना इसको कि प्लस अलग कर ले, माइनस अलग कर ले, कभी भी कुछ मत घबराना। आप हमेशा ध्यान रखना कि दो नंबर जुड़ेंगे जब दोनों का साइन सेम हो, दो नंबर आपस में घटेंगे जब दोनों का साइन अपोजिट हो। बोर्ड मास का नियम ये मत कहना कि गुरुजी पहले जोड़ना होता है कि पहले घटाना होता है, मत घबराना। पिछले जीरो टू हीरो में या किसी में देखा था एक दो तीन बच्चे होता है ना, अधूरा ज्ञान बड़ा खतरनाक होता है, दो तीन बच्चे कमेंट कर रहे हैं सर बोर्ड मास का रूल भी तो होता है, जोड़ दे, जो पहले जोड़ेंगे पहले घटाएंगे। तो इस कंडीशन में हमेशा ध्यान रखना, अगर दोनों नंबर के साइन सेम है तो वो जुड़ेंगे ही जुड़ेंगे आपस में। दोनों नंबर के साइन सेम है तो दोनों आपस में जुड़ेंगे, अपोजिट साइन है तो वो आपस में घटेंगे, बस इतना सा मतलब होता है। अगर मुझे इसका आंसर करना होता तो हम यहां से फोकस करते, तीन और एक मेरे साथ जोड़ो चार, चार और आठ मिलके कितना हुआ बारह, बारह में तीन घटाओगे कितना आएगा नौ, नौ आएगा। अब एक बात बताओ, ये पूरी नंबर इस साइड आएगी, इस साइड आएगी दोस्तों, और जब इस साइड आएगी तो नौ और चार मिलके कितना हो जाएगा तेरह, यानी आखिरी अंक किसका कितना आ जाएगा तीन आ जाएगा। किस जगह पे दिख रहा है आप लोग को तीन, कहां पे दिख रहा है मेरे दोस्तों, ऑप्शन ए आ रहा है। एक झटके में आंसर लिख सकते थे, कुछ करने की जरूरत ही नहीं। फिर से मेरी बात समझे, बहुत ध्यान से देखें, ठीक है। हाँ, कंपटीट करें एक दूसरे से, लेकिन पंद्रह सेकंड के बाद हम एक्सप्लेन करेंगे प्रॉपरली, क्योंकि अभी हम पेपर अभी क्योंकि अभी हम पेपर नहीं रन करवा रहे हैं, हम आपको हर चीज समझाएंगे विस्तार से। होगा क्या, देखो ये क्वेश्चन मार्क यहां पे है, बराबर के बाद ये क्वेश्चन मार्क ऐसे ही रहेगा और ये पूरी वैल्यू माइनस वाली उठ के इस साइड आएगी। तो मेरे नंबर्स कुछ इस तरीके से हो जाएंगे, एक दो चार तीन लिखा है, प्लस चार तीन दो एक लिखा हुआ है, चार तीन दो एक है, प्लस लिखा है बारह सौ अट्ठानवे। और सबसे कहेंगे इस पे पकड़ बनाना शुरू करो। किस पे? ये जो पुराना एक ढर्रा सीख के बैठे हो कि पहले प्लस प्लस वाला अलग जोड़ लो, फिर माइनस माइनस वाला अलग जोड़ लो, फिर घटा दो, वो सब छोड़ो, अब समय के साथ आगे बढ़े आप। तो ये पूरी नंबर इस साइड आ जाएगी। अब हो क्या जाएगा eight seven three four, eight seven three four हो जाएगा। लेकिन बिना प्रैक्टिस किए एग्जाम में मत कर देना, वरना गलती करने के बहुत भयंकर चांसेस हैं। अभी देखो मैंने इसमें कुछ शायद छोड़ दिया, बारह सौ अट्ठानवे के बाद क्या था, माइनस का नाइन एट टू थ्री था। एक सेकेंड, बारह सौ अट्ठानवे के बाद क्या था यहाँ पे, माइनस का नाइन एट टू थ्री, उसको नहीं लिखा मैंने ना, कितना है यहाँ पे, माइनस का nine eight two three, nine eight two three, और ये नंबर इस साइड आएगी तो प्लस का एट सेवन टू फोर। एक बार लिख के दिखा दे रहे हैं, बार बार नहीं लिखेंगे हर सवाल में, एक बार देख लो। ये नंबर बेसिकली आई इस साइड। अब हमें फोकस किस पे करना था, फोकस करना था लास्ट नंबर पे, खाली खाली लास्ट नंबर पे। क्या किया मैंने, मैंने कहा तीन और एक मिलके चार हुआ, चार और आठ मिलके हो गया बारह, याद करते रहना बारह, बारह में तीन घटा दिया नौ आ गया, और नौ और चार को जोड़ दिया तो तेरह आ गया, तीन कैरी एक के बराबर एक यहां पे जाके जुड़ेगा। अब उतना करने के बाद आप देख लो कहां पे तीन है, तो आपने कहा सिर्फ एक ही जगह पे तीन है, मेरा आंसर हो गया, आगे करने की जरूरत ही नहीं थी। समझ गए मेरी कहानी? आइए दोस्तों अगले सवाल पे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन। तो जो तरीका आप सारे लोगों ने सीखा है, ठीक है, उसको परफॉर्म करो जरा। यहां पे जो आपने सीख रखा है अभी तक उसको परफॉर्म करो। समाप्त हुआ समय। कमेंट बॉक्स इतना धीरे क्यों चल रहा है आपका? चलिए ठीक है, तो जो आपने सीखा है दोस्तों उसको परफॉर्म करें ना आप। क्या सीखा आपने, यहीं से शुरू करो, कुछ करने की एक्स्ट्रा जरूरत नहीं है। आपको पता है क्वेश्चन मार्क यहां है, ये वैल्यू इस साइड आकर के घटेगी, ये माइनस साइन हो जाएगा, बस ध्यान रखना। ये साइन क्या हो जाएगा दोस्तों, माइनस साइन हो जाएगा, इसी पे दिमाग रखे रहो बस। अब शुरू करते हैं। चार और नौ मिलके तेरह हुआ, तेरह में एक घटा दो बारह आ जाएगा, बारह और दो मिलके चौदह हो गया, चौदह में पांच घटाओगे नौ। क्या कोई कैरी आया इस दौरान? यस या नो बताओ। क्या कोई कैरी दिखा आपको? नहीं दिखा। फिर से देखो, चार और आठ नौ तेरह, ये इसलिए बार बार कर रहे हैं क्योंकि कितना भी हम बता दें, गारंटी ले रहे हैं अस्सी परसेंट बच्चे वही करेंगे पुराना वाला ढर्रा। क्या कहें गुरुजी घबराहट होती कर नहीं पाते, लिटरली बता रहे हैं अस्सी परसेंट बच्चे कितना भी हम बता दें कि आप इसी लाइन में ही पूरा परफॉर्म करके डायरेक्ट आंसर मार कर दो, लेकिन करोगे उसी तरीके से। क्या इसको इस तरह कर लिया, उसको अलग जोड़ लिया, ऊपर नीचे लिख करके फिर घटाया। कहते गुरुजी गलती होने के चांसेस कम रहते हैं। अरे अभी एग्जाम देने नहीं जा रहे हो, प्रैक्टिस इस तरीके करो कि यहीं पे ठोक के उसको आंसर मार कर दो। तो देखो ध्यान से, चार और नौ तेरह हुआ, तेरह में एक घटाया बारह आ गया, बारह और दो मिलके चौदह हुआ, चौदह में पांच घटा दिया नौ आया। क्या इस दौरान कहीं पे कैरी मिला? नहीं मिला कैरी, नहीं मिला कैरी। फिर अगले लाइन पे तीन और दो मिलके पांच, पांच में दो घटा दिया तीन हुआ, तीन और नौ मिलके हो गया बारह, बारह में तीन घटाया वैल्यू नौ, क्या कोई कैरी मिला? नहीं मिला। अब जरा देखो नौ हमारे पास यहां यहां पे था, लेकिन सेकंड लास्ट डिजिट नौ कहां पे है? तो सिर्फ ये ऑप्शन तो मेरे पहले ही टर्मिनेट हो गए। अब इन तीनों ऑप्शन में बी सी डी में देखो सेकंड लास्ट डिजिट नौ यहां पे खाली अकेले है, तो ऑप्शन नंबर ई हो गया। ये जो तरीका है आपको पूरा कैलकुलेशन करने से बचाता है, ये पूरा तर, ये तरीका आपको पूरा कैलकुलेशन करने से बचाता है मेरे दोस्तों। मेरी बात समझ गए?
ओके, बस ये बात हम आपको सिखाना चाह रहे हैं, इसी पे फोकस करें, इसी के पॉइंट ऑफ व्यू से आगे बढ़े। आइए चौथे सवाल पे करते हैं, और अगर मजा आ रहा हो सेशन में तो लाइक दबा के ठोक के एकदम करना। चलो देखो सीखा कैसे जाता है मैथ, सिखाई कैसे जाती है मैथ्स। अब इस पे हाथ आजमाना अपना, गलती होने के चांसेस बहुत होंगे, ठीक है, गलती होने के चांसेस खूब होंगे, लेकिन इसी पे हाथ आजमाना शुरू करें। शुरू करें खेल। सबका आंसर आ चुका? नहीं आया। अभी भी जोड़ घटाना है, अभी भी खाली जोड़ घटाना है। तो जब हमारे पास डेसिमल आ जाता है एडिशन सब्ट्रैक्शन में, तो हमें एक ही जगह पे प्रॉब्लम होती है कि क्या डेसिमल हर जगह पे तीन तीन प्लेस बाद है, तो यार तो वो तो मुझे हर जगह पे दिख रहा है। अगर हर जगह पे तीन तीन प्लेस के बाद डेसिमल है तो मेरे लिए डेसिमल का कोई मतलब ही नहीं है, मेरे लिए डेसिमल का कोई मतलब नहीं है। हम तीन डिजिट के बाद डेसिमल चिपका देंगे, मेरे लिए डेसिमल का सिर्फ इतना मतलब है। तो फिर हम सॉल्व कैसे करेंगे? हम ऐसे सॉल्व करेंगे, यहां से देखो पांच और जीरो मिलके पांच, पांच और पांच मिलके दस, पूरा दस दिमाग में रखना। दस में से पांच घटा दिया पांच आ गया, पांच और पांच को जोड़ दिया दस आया, जीरो क्या कैरी आया? हाँ कैरी आया, एक कैरी आया। वो एक कैरी अपने पहले वाले नंबर के बगल में लाके चिपका लो, ठीक है ना, वो एक कैरी अपने पहले वाले नंबर में चिपका लो। तो ये कितना हो गया, दो और एक मिलके हो गया तीन, ये पूरा कितना हुआ तीन हुआ। तीन और जीरो मिलके तीन हुआ, तीन और सात मिलके हो गया दस, दस में दो घटा दिया वैल्यू आई आठ, आठ और सात जुड़ के कितना हो गया पंद्रह, पांच कैरी आया, हाँ कैरी आया, एक कैरी आया। मेरी बात समझ पा रहे हो? अभी तीन डिजिट के बाद डेसिमल है, एक स्थान खाली रहेगा। देखो पांच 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 यहां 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 तीन जगह पे, ये ऑप्शन मेरे टर्मिनेट हो गए, ये ऑप्शंस मेरे टर्मिनेट हो चुके हैं, तीन ऑप्शन बचे हुए हैं। अब देखो यहां पे एक और एक मिलके कितना हो गया, आपने कहा दो, ठीक है। अब दो और पांच जोड़ोगे तो कितना आएगा सात, सात और तीन जोड़ोगे कितना आएगा दस, दस में छह घटाओगे कितना आएगा चार, और चार और तीन जोड़ोगे तो कितना आएगा सात। सात पांच कहां पे दिख रहा है? खाली एक ही ऑप्शन में दिख रहा है कि नहीं दिख रहा बताओ? खाली एक ही ऑप्शन में दिख रहा है, दिमाग पे लोड पड़ रहा है ना, बोलो झूठ मत बोलना, दिमाग पे जोर पड़ रहा है ना। तो गुरुजी ऐसे तो हम किए नहीं थे। ईमानदारी से बताना दोस्तों, अभी बहुत सारी चीजें सीखनी है। तो क्या एक बात का सिर्फ जवाब देना, simplification में आता है टकराता है ये हम जानते हैं, ठीक है। simplification में ऐसे सवाल बनते हैं जोड़ घटाने मात्र पे आधारित, और इसका यूज भी होता है। मल्टीप्लिकेशन परसेंटेज वगैरह दिया है, तीन बार काट दिया आ गया पहला टर्म प्लस दूसरा टर्म माइनस तीसरा टर्म, ऐसे आ गया। तो जब तक मेरी हैबिट में ये चीज नहीं उतरेगी कि एक ही लाइन में हम तुरंत करके ऑप्शंस मैच करा दे खट से, तब तक हम थोड़ा सा एक भीड़ से पीछे हैं, क्योंकि आप आलस कर सकते हो, जिसको सिलेक्शन लेना है वो आलस नहीं करेगा। इस बात को बहुत गंभीरता से दिमाग में रखना। आप आलस कर सकते हो कि मुझे मैथ्स इंटरेस्टिंग नहीं लग रही है, मुझे मैथ बोर, बोरिंग हो रही है, है ना, लेकिन जिसको सिलेक्शन ले रहा है उसको पता है कि बिना मैथ्स के, है ना, मैथ्स में एक्सपर्ट बने पार नहीं पा सकते बैंकिंग से, तो वो कर रहा है, ठीक है।
ओके, स्टार्ट करते हैं और आगे दोस्तों पांचवा सवाल। अब कुछ नहीं, छोटे छोटे उड़ा के एकदम सॉल्व किया जाए, खींच के एकदम, शाबाश। और थोड़ा शेयर वगैरह करो तुम लोग यार, ठीक है। सवाल छोटे छोटे हैं, अभी खींच के उड़ाया जाए। अब कुछ नहीं, नॉर्मल एडिशन सब्ट्रैक्शन जोड़ घटाने, अब परफॉर्म करो आप सारे लोग, ठीक है। इतना बहुत सीख लिए तीन लेक्चर में, दो लेक्चर हो चुके ना, मल्टीप्लिकेशन ट्रिक, डिवाइड वगैरह, परसेंटेज तो कल बताएंगे, फ्रैक्शन डेसिमल वगैरह, लेकिन अब खींच के परफॉर्म करें। क्या लिखा है ये, बोर्ड मास का ध्यान रखना, सबसे पहले डिवाइड करना होता है, ठीक है भाई। बोर्ड मास का ध्यान रखना दोस्तों, सबसे पहले क्या करना होता है, डिवाइड। तो ये अपना एक अलग बंडल में चला गया, ठीक है। हालांकि ब्रैकेट सबसे पहले सॉल्व करना होता है, लेकिन ये अलग ही पार्ट है, तो ब्रैकेट भी आप साथ ही साथ सॉल्व कर ले, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है भाई। बस ये देखना, ये मत देखने लगना, मतलब ये मत करना कि कॉन्ट्रडिक्शन हो जाए कि डिवाइड ब्रैकेट एक साथ आ गया, उसी में टकरा दिया आपने। तो ये वैल्यू 225 को 15 से डिवाइड करोगे 15 आ जाएगा, बगल में कितना लिखा है दोस्तों, आपने कहा 223 लिखा हुआ है, और फिर कितना है 100 में सत्तासी घटा दिया, आ गया 13 के बराबर, सही है इतना। अब एक चीज आप देख पा रहे हैं कि 15 में वही चीज देखो, पहले जोड़ना है कि पहले घटाना है, ठीक है। कैसे तुम लोग रुक से गए हो, मतलब 15 मिनट से देख रहे हैं, मतलब 1530, 1542, 1520, क्या खींच के शेयर करो यार एक बार तुम लोग, ठीक है। मेरी बहुत अच्छी स्थिति अभी नहीं है, बहुत अच्छी हालत की हम सर्दी एक दिन में नहीं खत्म होती, कल तबीयत खराब थी, इस कंडीशन में थे कि नहीं ले पाए लेक्चर, ठीक है। तो एक बार थोड़ा सा प्यार दिखाओ अपना, मोहब्बत दिखाओ अपने दोस्तों, है ना। हम भी हो कि हाँ ठीक है, मतलब कि जब तक हॉस्पिटल में एडमिट होने की नौबत नहीं आ रही तब तक सेशन खड़े रहो सामने, ऐसा हमें भी कुछ मोटिवेशन की जरूरत हो ना। बहरहाल आप देखो, जब दो नंबर को परफॉर्म करते हो, अब किसी के मन में आ जाए गुरुजी 15 13 जुड़ेगा कि घटेगा, तो देखो 15 का साइन क्या है पॉजिटिव, 13 का साइन क्या है नेगेटिव, तो आपस में डिफरेंस लेंगे। 15 और 13 का डिफरेंस 2 आ गया, क्या पॉजिटिव या नेगेटिव, तो आपने कहा 15 का साइन क्या है प्लस है, तो 223 और 2 जोड़ दिया, 225 ऑप्शन डी हमारा करेक्ट आंसर रहा। आ गया सबका 225, बिल्कुल शानदार परफॉर्म कर रहे हैं आप सारे लोग। अगले सवाल पे क्वेश्चन नंबर 6, स्क्वायर सब लोग याद कर चुके हो, खींच के आंसर किया जाए, लीजिए टाइमर स्टार्ट होता है, करो जल्दी फटाफट से। अब बीट कर जाओ एक दूसरे को, बस और कुछ नहीं, एक दूसरे को बीट कर जाए आप सारे लोग। चलो ठीक है, सॉल्व करते हैं, देखो ध्यान से। <clears throat> दो तीन तरीके होते हैं। एक तो होता है कि भाई A square minus B square भी परफॉर्म कर सकते हैं आप लोग जब स्क्वायर वाले टर्म्स दिए हो, यानी कि आप इसको A plus B A minus B के फॉर्मेट में लिख करके। लेकिन ये तब करते हैं जब हमारे पास नंबर बड़ी बड़ी हो, स्क्वायर निकालने में दिक्कत हो रही हो, तब इन चीजों का हम लोग इस्तेमाल करते हैं। बहरहाल यहाँ पे मुझे इस टाइप की किसी भी चीज की आवश्यकता नहीं है, हम डायरेक्ट लिखेंगे 15 का स्क्वायर 225, ऐसे लिखोगे।
ठीक है। फिर 17 का स्क्वायर हम लोग क्या लिखेंगे दोस्तों, 289 ऐसे लिखोगे। अब ये देखो, ये माइनस का x इस साइड जाएगा तो प्लस का x हो जाएगा, और ये 21 स्क्वायर इस साइड आएगा तो माइनस का 21 स्क्वायर होगा, यानी कि माइनस का 441 हो जाएगा। यानी मेरा फाइनल आंसर जो आया मेरे दोस्तों, वो मेरा फाइनल आंसर ये रहा। देखो हम फिर से कह देंगे, हम बिल्कुल हर एक बिगिनर को ध्यान में रख करके एक एक छोटी छोटी चीजों को एक्सप्लेन कर रहे हैं। एक बिगिनर के पॉइंट ऑफ व्यू से हम हर चीज को एक्सप्लेन कर रहे हैं कि आप 21 स्क्वायर इधर गया, ये वैल्यू वैल्यू इधर गई, लेकिन यकीन मानो जब पेपर डिस्कस करेंगे तो हम बिल्कुल नहीं करेंगे। हम हाँ हम 35 क्वेश्चन क्वेश्चन जब पूरा पेपर करवाएंगे एग्जाम के लिए तो हम बस खट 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 करके आंसर लिख देंगे। फिर वहां मत मुझसे कहना कि सर आप बहुत तेज पढ़ा रहे हो। अभी हम बहुत आराम से पढ़ा रहे हैं, आप बहुत आराम से सीख सकते हैं सारी चीज, सारी चीजें। ठीक है दोस्तों, <clears throat> हो गया, ओके है। चलो इतनी कहानी तो होगी, थोड़ा और सॉल्व कर लेते हैं। तो अभी होगा क्या यहाँ पे, जरा ध्यान से देखें भाई। सिंपल सा चाहे ऐड कर लो आप, 225 225 अलग है भाई, ढाई दो सौ पच्चीस लिखा है, 225 और ले लिया, 450 हो गया, ठीक है। या ऐसे कर लेते हैं 225 और इसमें से 250 ले लेते हैं, तो 225 और 250 मिलके कितना हो जाएगा, पाँच सौ, चार सौ पचहत्तर। या इतना रायता फैलाने की क्या जरूरत है, आप ऐसे कर लो 5 और 9 मिलके कितना हुआ 14, 14 में एक घटा दिया कितना आ गया, 13 आ गया, 13 आ गया ना भाई। और 13 का मतलब क्या हुआ, एक कैरी दो एक तीन, तीन आठ ग्यारह, ग्यारह में चार घटा दिया सात, सेवेंटी थ्री आंसर ऑप्शन डी। जो तरीका हम लोगों ने अभी एडिशन सब्ट्रैक्शन का सीखा वही परफॉर्म कर रहे हैं ना, यही तरीका तो हम लोगों ने सीखा और वही परफॉर्म कर रहे हैं। सातवां सवाल, अरे बहुत सवाल करने, अब थोड़ा स्पीड के साथ किया जाए। चलो अब थोड़ा स्पीड के साथ किया जाए, अपनी स्पीड दिखाओ, अपना हुनर दिखाओ, ठीक है। हाँ अब थोड़ा सा बहुत बेसिक चीजें हम लोग लास्ट अगले लेक्चर में हम लोग कर लेंगे, थोड़ा हुनर दिखाओ अपना दोस्तों, खींच के एकदम परफॉर्म किया जाए, शाबाश। अब तो दिखाओ ना कि हाँ सर थोड़ी बहुत math आती है। अरे मुझे नहीं, अपने दोस्तों को दिखाओ कि हाँ थोड़ी बहुत math आती है, कैलकुलेशन कर लेते हैं। ठोक के आंसर करो एकदम सबसे पहले, आपसे पहले किसी का आंसर ना आए, बस इतना दिखा दो अपने दोस्तों को, ये दिखा दो आपसे पहले आंसर ना आए, कहानी खत्म उसी पे, शाबाश, उड़ाया जाए। क्या करोगे अब इसको, 15 का स्क्वायर 12 का स्क्वायर जोड़ के फिर 11 का स्क्वायर घटाओगे, या अब A square minus B square लगाओगे? आप लगा सकते हो ना A square minus B square, जैसे 12 स्क्वायर और 11 स्क्वायर, इस साइड आएगा 11 स्क्वायर, तो 12 माइनस ग्यारह, बारह प्लस ग्यारह लिख सकते हैं। हमने कहा देख लो <clears throat> 12 स्क्वायर माइनस ग्यारह स्क्वायर लिखा हुआ है, हम इसको 12 प्लस ग्यारह और 12 माइनस ग्यारह लिख सकते हैं, लिख सकते हैं। तो क्या आपको दिख रहा है कि हमने क्या किया, इस 11 स्क्वायर को इस साइड लेके गए, तो A square minus B square ऐसा कर सकते हैं। ये काम मन में करना था आपको, तो होगा इससे क्या, 12 11 23, 23 एक कम 23, 23 आ गया। और जब 23 आ गया तो भाई 15 का स्क्वायर 225 होता है, और 225 में मेरे दोस्तों 23 जोड़ दिया, 23 48 हो गया, तो ऑप्शन नंबर भी मेरा करेक्ट आंसर रहा। तो ये मन में हो जाता ना आपके मन में हो जाता। चलिए भाई आठवें सवाल पे आते हैं, लीजिए इसको भी उड़ा दिया जाए, बिल्कुल शानदार। ये स्पीड, यही स्पीड चाहिए बस, और यही जोश आपका, शाबाश। <clears throat> टाइम अप। अब ध्यान से देखो भाई, एक बात बताएं आप सारे लोग, 11 का मल्टीप्लीकेशन जानते हो, काहे सीखे हो? पंद्रह तिया पैंतालीस और पैंतालीस को 11 से मल्टीप्लाई करना है, कितना हो गया? पांच पांच चार नौ, बगल में चार। या फिर ऐसे भी कर सकते हो, पंद्रह तिया पैंतालीस, पंद्रह तिया पैंतालीस, चार उनचास, और बगल में कितना लिखा है? पैंतीस और तेरह मिलके हो गया आपका अड़तीस के बराबर। ये कितना लिखा आपने कहा अड़तीस के बराबर, और इधर आके दो सौ छप्पन मैंने घटा दिया, ठीक है, और यही वैल्यू है मेरे एक्स की, ठीक है। सॉल्व कर लो आराम से। <clears throat> कितना हुआ? पांच आठ तेरह, तेरह में छह घटा दिया सात, ठीक है, नौ तीन बारह, बारह में पांच घटा दिया वैल्यू सात, फिर चार में दो घटा दिया वैल्यू दो, टू सेवेंटी सेवन ऑप्शन डी। एक लाइन में सब प्लस माइनस एक साथ परफॉर्म किया करो, इसी की हैबिट डालने की कोशिश कर रहे हैं आपकी हम। एक ही लाइन में एडिशन सब्ट्रैक्शन सब एक साथ परफॉर्म किया करो, लेकिन ध्यान रखना बिना प्रैक्टिस के एग्जाम में मत करना, तुरंत ऑन द स्पॉट गलत करोगे। जब तक प्रैक्टिस नहीं होगी तब तक आप एक साथ एडिशन सब्ट्रैक्शन नहीं परफॉर्म कर पाओगे, इसलिए इसकी हम प्रैक्टिस बार बार करवाने की कोशिश कर रहे हैं। आइए नौवें सवाल पे जल्दी से। अभी परसेंटेज आ गया, एक लेक्चर विशेष मैंने प्लान किया है परसेंटेज बेस्ड कैलकुलेशन पे, बहरहाल <clears throat> फोकस करते हैं इस पे जल्दी, शाबाश, टाइम अप। देखो ध्यान से, परसेंटेज का मतलब क्या होता है? अपॉन में हंड्रेड सब लोग जानते हो, बोलो हाँ। परसेंटेज का मतलब आप सारे लोग क्या जानते हैं? अपॉन में हंड्रेड, बोलो हाँ। अगर परसेंटेज का मतलब अपॉन में हंड्रेड जानते हो तो इसका मतलब जब भी आपको किन्हीं भी दो संख्याओं के बीच में परसेंटेज दिया जाएगा तो आपकी निगाहें ढूंढेंगी किस चीज को? आपकी निगाहें ढूंढेंगी हंड्रेड को, मतलब दो जीरो को ऊपर, यही तलाश करेंगी, जीरो को ही तलाश करेंगी, कहो हाँ जीरो को ही तलाश करेंगी। इन केस जीरो एक ही दिख रहा है तो आपका प्रयास होगा उस एक जीरो को दो जीरो बनाना। चार सौ पचास दिख रहा है, इस चार सौ पचास को दो जीरो बनाना हो तो क्या लिखोगे? नौ सौ लिखोगे, नाइन हंड्रेड डिवाइड बाई टू, यानी इस पूरी वैल्यू को हम लिख सकते हैं ना नाइन बाई टू एक्स, कहो हाँ। इस पूरी वैल्यू को नाइन बाई टू एक्स लिख सकते हैं, बिल्कुल लिख सकते हैं। नहीं समझ आए तो यहां पे देखो, लिखा था हमारे सामने एक्स परसेंट, एक्स परसेंट का मतलब एक्स अपॉन हंड्रेड, उस चार सौ पचास को मैंने लिख दिया नौ सौ बटे दो। आप खुद समझ पा रहे होंगे हम क्यों इतना एक्सप्लेन कर रहे हैं, खुद समझ पा रहे हो। अगर आप <clears throat> थोड़ा सा अपना अतीत याद करें, जब आपने maths की शुरुआत की थी तब आपको समझ आ रहा होगा कि छोटी छोटी चीजें क्यों एक्सप्लेन करनी पड़ती हैं बच्चों को। तो ये कितना हो गया दोस्तों, नाइन बाई टू एक्स, मेरी बात समझ गए, इसलिए हो गया, इसको हमने पूरा लिख दिया नाइन बाई टू एक्स। इससे एक चीज और सीखने को मिली कि जब भी परसेंटेज आएगा हम तुरंत अपॉन, मतलब अगर पचास के रिलेशन में है तुरंत अपॉन में टू कर देंगे हम। और ये बारह इस साइड आके घटेगा मेरे दोस्तों, तो अड़तीस में बारह घटाओगे, आठ में दो घटा दिया छह, तेरह में एक घटा दिया बारह, कहानी खत्म हुई। नौ से कैंसिल किया इसको, कितना आ गया चौदह, ये दो चौदह में मल्टीप्लाई हुआ, आंसर आ गया अट्ठाईस के बराबर, ऑप्शन ए। किसी को बता दो जहां पे समझने में दिक्कत आई हो। सबका आ रहा अट्ठाईस, गुस्सा के कौन बोल रहा है ये? ज्योति पटेल, गुस्सा के अट्ठाईस, मतलब ये क्या है? ओ माई गॉड, मतलब मेरा आंसर कैसे आ गया इस टाइप में क्या? हाँ कि मेरा आंसर कैसे आ गया, शिट, ऐसा टाइप में। आ जाओ अगले सवाल पे, दसवें सवाल। बहुत बेहतर कर रहे हो आप सारे लोग यार, खींच के करो एक बार जल्दी से। हाँ लाइक की भी बात कर रहे हैं, खींच के करो एक बार लाइक, बहुत कम लोगों ने लाइक किया।
चलो भाई फटाफट से तरीका समझ गए हो ना, क्या मैंने अभी क्या सिखाया कि जब भी परसेंटेज दिखाए, जब भी परसेंटेज दिख जाए, आपकी निगाहें, जैसे होता है ना कि मेरी निगाहें आज भी उस व्यक्ति को ढूंढती हैं, तो बस वही है, मेरी निगाहें परसेंटेज को देख के सिर्फ किसको ढूंढेंगी, सिर्फ किसको ढूंढेंगी, डबल जीरो को। अच्छा, पहले वाले केस में तो डबल जीरो दिख गया, हैबिट में उतार लो इस चीज को एकदम दोस्तों, पेपर तक तो रवा रवा कर दोगे। हो गया। तो इसके बाद क्या होगा, सात गुणे अस्सी, आठ सत्ते होता छप्पन, यानी ये वैल्यू तो पांच सौ साठ आ गई। समस्या यहां विकट, <coughs> बगल में लिखा है साढ़े पांच सौ। अभी वो सब पोर्शन बताएंगे जब परसेंटेज अलग से सेशन ही लेंगे कि इतना परसेंट अलग, इतना परसेंट अलग, एक गुजरे जमाने की चीज है लेकिन कई दफा काम आती है। अभी मुझे करना है तो हम क्या करेंगे, पांच सौ पचास है, हमने क्या सीखा यार, ग्यारह सौ बटे दो, यानी हम लिखेंगे बारह मल्टीप्लाइड बाई ग्यारह बटे दो, हम डायरेक्ट लिख देंगे कल काट के सीधा, क्या लिखेंगे, छियासठ, सिक्सटी सिक्स लिखेंगे हम डायरेक्ट यहाँ पे। अब सोचो कैसे किया गुरुजी आपने ये, ऐसे किया, देखो बारह परसेंट लिखा था हमने, लिखा बारह परसेंट का मतलब ये, और बगल में था पांच सौ पचास, मैंने कहा डबल कर दो ग्यारह सौ बटे दो हो जाएगा, और ग्यारह सौ बटे दो कर दिया। अब देखो वही आ रहा छियासठ, दिख रहा है छियासठ ना। मैंने इस पूरे पोर्शन को ये किया है उन सारे बच्चों के लिए, देख लें ध्यान से जो बच्चे नहीं समझ पाए कि ये पोर्शन मेरा छियासठ कैसे आ गया। अब दोस्तों घटाना है, पांच सौ साठ में साठ घटाया पांच सौ आ गया, छह और घटा दिया चार सौ चौरानवे आंसर। फिर से सुन लो, पांच सौ साठ में पहले साठ घटाया तो बचा पांच सौ, पांच सौ में छह और घटा दिया तो बच गया चार सौ चौरानवे। पांच सौ साठ रुपए दुकानदार को दोगे, छियासठ रुपए का सामान लोगे ना, तो आप कैलकुलेटर पे करते रहोगे, वो ऐसे ही बता देगा कि हाँ भैया लीजिए, पकड़ा देगा आपको। कैसे किया उसने, कहा कि पांच सौ साठ में पहले साठ घटा, राउंड फिगर खेलना शुरू करो, राउंड फिगर। ग्यारहवां सवाल जल्दी से, अब ये मजेदार सवाल है, हाँ बेटे करो बड़े स्तर पे, वो ध्यान से देखना, यहाँ पे गलती करेंगे कुछ लोग तो पक्का कहते हैं गुरुजी डिवाइड आ गया चौदह बटे तीन लिखे कि किसको किससे डिवाइड करें, घबराहट होती है। ऐसा होता है ना, मेरे साथ तो खूब होता था। हम्म, बचपन में जब सीखते थे ना हम कैलकुलेशन, बचपन में चौथी पांचवी में छठवीं में, तो अगर एक लाइन में दो डिवाइड दिखे तो फिर तुरंत घबराहट होने लगती थी मुझे। क्यों? हम सोचते कि चौदह को पहले तीन से डिवाइड कर लें, जो आए फिर उसको इससे डिवाइड करें, उसमें कर जाते थे, मतलब फिर अजीब ही गलत गलती करते थे। तीन चार डिवाइड आ गए एक्सप्रेशन में तो गलत होना मेरा तय है। अब देखो फिर उसका मैंने तोड़ निकाला एक, है ना, क्या तोड़ निकाला कि कुछ जुगाड़ बैठाते हैं। मैंने फिर एक तोड़ निकाला कि गलती ना हो, कई बार गलती हुई थी और हमारे मास्टर साहब को उससे मारते थे, वो डस्टर होता था ना, वो ऐसे हाथ करके इसी मारते थे, तो ये हमेशा फूटा रहता था मेरा, है ना, तो इसी चक्कर में तोड़े जाते थे हम। तो हमने कहा यार कि फिर जुगाड़ हमने निकालना शुरू किया। हमने कहा जब भी डिवाइड दिखे डिवाइड का मतलब इतना तो पता है कि मल्टीप्लाई करके और बगल वाली नंबर को उल्टा करके लिख दो। चौदह लिखा है तो एक बटे चौदह लिख दो। यहाँ पे दिखा डिवाइड, हमने डिवाइड की जगह पे मल्टीप्लाई लिखा, तीन है तो तीन को उल्टा करके लिया एक बटे तीन, और बगल में लिखा था एक सौ अड़सठ, एक सौ अड़सठ लिख दिया। उसके बाद से सारी गलतियां होना बंद हो गई, एकदम बंद हो गई भाई साहब, फिर गलती नहीं हुई मुझसे। अब देखो क्यों, अब समझ गए ना पूरा क्या करना है। जब भी आपके एक्सप्रेशन में डिवाइड आ जाए, जब भी आपके एक्सप्रेशन में एक से ज्यादा डिवाइड आ जाए, डिवाइड को मल्टीप्लाई करके इस तरीके से आपको लिखना है। अब सिंप्लीफाई करेंगे, सात से कैंसिल कर दिया दो, या यूं कहें कि आप इसको चौदह से डायरेक्ट मल्टीप्लाई कर सकते, मतलब चौदह से काट सकते हैं। तो चौदह से टर्मिनेट करोगे, ये वैल्यू आएगी चौदह एक कम चौदह, चौदह दूनी अट्ठाईस, और तीन से टर्मिनेट कर दिया चार, so four is the right answer. Option भी बिल्कुल करेक्ट आंसर रहा, आ चुका है सबका। लेकिन ये तरीका समझ पाए आप सारे लोग कि क्या किया है, क्या किया गया और क्या करना चाहिए, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हम लोग बारहवें सवाल पे। लीजिए अभी बहुत सारे सवाल करने हैं यार, लो टाइमर स्टार्ट होता है, कम ऑन जल्दी से <clears throat> खींच के, शाबाश <clears throat> जल्दी। तो देखो लगभग सत्रह सौ बच्चे हमारे बीच में जुड़े हुए हैं और अगली क्लास में आपकी मोहब्बत पूरी देखनी है, दो हज़ार के ऊपर बच्चे होने ही चाहिए भाई। हाँ मेंस का पूरा वो लगा हुआ है, लेकिन फिर भी मेंस की क्लासेस तो मेरी तीन तीन चार चार घंटे चल ही रही है उस पर अल्टीमेट प्लेटफॉर्म पे, ठीक है। लेकिन उसके बाद भी दो हज़ार इक्कीस का ख्याल करते हुए यूट्यूब पे हमने ये स्टार्ट किया है बजाय मेंस के, तो आप लोग भी थोड़ा मोहब्बत दिखाएं मेरे दोस्तों। बहरहाल यहाँ पे फोकस करते हैं, अभी दो हज़ार इक्कीस खाली नहीं जाना चाहिए, ध्यान रखना। इसके बाद सीईटी आ जाएगा दो हज़ार बाईस में, और फिर बहुत पूरी ताकत से पूरे जोश के साथ लगो दो हज़ार इक्कीस में। दो हज़ार इक्कीस तुम्हारा है, ये बात जहन में एकदम होनी चाहिए आपके। दो हज़ार इक्कीस आपका है, इस दो हज़ार इक्कीस को कोई आपसे नहीं छीन सकता। जैसे कौन सी मूवी थी चक दे, है ना, कि वो साठ मिनट आपसे कोई नहीं छीन सकता। बिल्कुल इसी तरीके से मेरे दोस्तों ये दो हज़ार इक्कीस है, ये आपके साथ आगे पीछे कुछ भी ये दिक्कत, ये परेशानी, ये परेशानी, शादी पिताजी करवा देंगे, लड़कियों के साथ खास होता है, अभी इस बार नौकरी नहीं मिली तो शादी करवा देंगे, लड़कों के साथ ही होता है कि बस आखिरी साल है सर, आखिरी साल है, इस बार नहीं तो फिर सब गया, फिर फिर तो कुछ करना पड़ेगा इधर उधर, है ना। तो वो सब छोड़ो, दो हज़ार इक्कीस तो है ना तुम्हारे पास, ये साल तुम्हारा है, ठीक है, ये साल तुम्हारा है, सब कुछ चल ही रहा है सही से, फ्री ऑफ कॉस्ट। अगर आप पैसे अफोर्ड, पैसे की बहुत दिक्कत आ रही तो आपके सामने फ्री ऑफ कॉस्ट पूरे जज्बात के साथ पढ़ा रहे। दूसरी चीज, अगर आप 500-600 अफोर्ड कर सकते हो, ये आपके सामने है, इसको ज्वाइन कर लेना, math की समस्या जड़ से अपने आप समाप्त हो, समाप्त हो जाएगी। अब ये आप पे डिपेंड करता है, वो नहीं अफोर्ड कर पा रहे हो पांच सौ रुपए, कोई बात नहीं, आप यहीं से पढ़ो, ठीक है, लेकिन जी जान लगा के दो हज़ार इक्कीस आपसे कोई छीन नहीं सकता, इस बात को ध्यान रख करके आप आगे बढ़े मेरे दोस्तों, क्योंकि दो हज़ार बाईस से तो बहुत सारे परिवर्तन हो जाएंगे ना, सीईटी वगैरह। बहरहाल यहाँ पे आते मैंने कहा परसेंटेज दिखा तो आपकी निगाहें ढूंढी ना भाई, किस चीज को ढूंढी गुरुजी, अरे डबल जीरो को, लेकिन यहाँ तो एक ही जीरो दिखा। हमने कहा सात बटे दो, दो से बत्तीस काट दिया, सोलह सत्ते एक सौ बारह। अब कहेंगे गुरुजी इतना तेज आप कैसे पढ़ा रहे हो, और एक सौ बारह में तिहत्तर घटा के आप आंसर भी मार कर सकते हो, दो बारह में तीन घटा दिया ना, यानी उनतालीस, नहीं नहीं, बारह में तीन घटा दिया नौ, दस में सात घटा देते उनतालीस सही है। अच्छा एक बात बताओ, बहुत सारे बच्चे कह रहे होंगे गुरुजी 112 कैसे लिख दिया आपने, तो जरा देखें मेरे सा, सारे दोस्तों जिनको 112 नहीं समझ आया, परसेंटेज जब भी मेरे सामने आता है हम आपसे कहते हैं अगर परसेंटेज है बत्तीस परसेंट को क्या लिखोगे, बत्तीस बटे सौ। देख लो खुद रियलाइज करो, जो बच्चे शुरू से करेक्ट कम से कम चौथी पांचवी बार ये चीज बता रहे हैं। बगल में साढ़े तीन सौ लिखा है, साढ़े तीन सौ को लिख देंगे कितना, सात सौ बटे दो, ऐसे लिख दोगे, बिल्कुल लिख देंगे सात सौ बटे दो। हम्म सात सौ बटे, अब खुद दिख रहा है कि नहीं, डबल जीरो डबल जीरो कटा, ये हमने कहा इस पे फोकस क्या करो। बत्तीस का आधा कितना हुआ सोलह, सोलह को सात से मल्टीप्लाई कर दिया एक सौ बारह, आ गया एक सौ बारह। अब इसी एक सौ बारह में आपने सब्ट्रैक्ट किया तिहत्तर, घटाने का तरीका सब जानते हो, बारह में तीन घटा दिया नौ और फिर दस में सात घटाया तो तीन उनतालीस आपका आंसर आ गया। मुझे उम्मीद है आपको चीजें जरूर समझ आ रही होंगी, अगर समझ आ रही है तो लाइक टच करने में कोताही मत बरतना दोस्तों। टाइमर स्टार्ट होता, चलिए आंसर बताया जाए, शाबाश। दक्ष 5.0 मेंस के लिए भी क्या? हाँ बेटा, दक्ष 5.0 मेंस के लिए भी है, लेकिन सिर्फ मेंस मात्र के लिए नहीं है। अगर आप मेंस ओरिएंटेड ही स्टडी करना चाहते हैं तो RRB PO वगैरह के लिए मेंस के अलग बैचेस हैं, ठीक है। डिस्काउंट कोड कॉमन है, बस इतना ध्यान रखना, वाई वन सेवन नाइन। बहरहाल आगे यहाँ पे बढ़ते हैं दोस्तों, ठीक है। फोकस किया जाए, सब चीजें नॉर्मल है। आपको दिख रहा है बोर्ड मास के अकॉर्डिंग पहले इसको परफॉर्म करेंगे हम। अच्छा जी, यहाँ पे लिखा है अस्सी, छह से टर्मिनेट करोगे तो यहाँ पे कितना आएगा, छह सत्ते बयालीस और छह कम छह, माइनस लिखा है एक सौ चौवालीस और बगल में लिखा हुआ है क्यूब रूट के बराबर। अभी हम लोगों ने क्यूब के बारे में सीखा था। बहरहाल यहाँ पे क्या होगा, ये तो हो गया मेरा, भाई ये कितना हो गया एक सौ इक्यावन और एक सौ चौवालीस घटेगा, और एक सौ इक्यावन में एक सौ चौवालीस घटाओगे तो वैल्यू कितनी आएगी सेवन, और बगल में लिखा हुआ है क्यूब रूट ऑफ एक्स, ध्यान रखो <clears throat> क्यूब रूट ऑफ एक्स की वैल्यू सेवन, तो यहां से आप एक्स की वैल्यू लिखेंगे तो क्या होगा भाई, हम क्यूब कर रहे हैं दोनों साइड, ठीक है। अरे ईश्वर, अभी यार सर्दी सही हुई नहीं मेरी। <clears throat> तो x की वैल्यू निकालोगे तो क्या होगा, सेवन का क्यूब, सेवन का क्यूब कितना हो जाएगा थ्री फोर्टी थ्री, आपका आंसर ऑप्शन सी। क्लियर? आ गया ऑप्शन सी। आइए चौदहवें सवाल पे टाइमर। चलिए भाई शाबाश, और थोड़ा खींच के शेयर करो यार, सत्रह अठारह सौ बच्चे जल्दी। तो पैंतालीस सौ है, डबल जीरो तो दिख ही रहा है तो कोई दिक्कत ही नहीं है, है ना। साढ़े चार सौ होता तो हम साढ़े चार सौ को नौ सौ बटे दो लिखते। अभी क्या हुआ, ये परसेंटेज इस डबल जीरो को खा जाएगा तुरंत, परसेंटेज डबल जीरो खत्म करता है एकदम, ग्रैब करता है खट से। तो कितना आ जाएगा इधर से, फोर्टी फाइव एक्स आ जाएगा, और बराबर घटा दो, इसमें जीरो में जीरो घटा दिया, दस में आठ घटा दिया दो आ गया, और फिर उनतीस में चार घटाओगे पच्चीस आ जाएगा, ठीक है। तो एक्स की वैल्यू इतनी हो गई। अब एक बात बताओ, अगर पहले, अब इसे डायरेक्ट तो टर्मिनेट करोगे नहीं, पहले नौ से काट दो, नौ से काटोगे तो नौ पच्चीस पैंतालीस, और नौ से इसको काटो तो कितना आएगा, नौ दूना अट्ठारह, नौ अठे बहत्तर, जीरो आ गया।
सही है, नौ से काटा तो यही आया। अब पांच से कैंसिल मार दो, पांच से इसको कैंसिल करोगे तो पांच गुणे पांच पच्चीस, और फिर कितना, पांच छंग तीस, छप्पन आ गया आंसर ऑप्शन सी। सबका हो चुका है। चलिए तो हम इस सवाल को आपको देते हैं होमवर्क के लिए, और इस सवाल का आंसर बताएंगे आप सारे लोग कमेंट बॉक्स में वीडियो खत्म होने के बाद। उससे मुझे अंदाजा लग जाएगा कि कितने लोग गंभीर हैं अपने कैरियर को लेकर के। पंद्रह सवाल आज के सेशन में किए। कल का सेशन जो होने वाला है हम आपको बता दें दोस्तों, कल का जो सेशन होने वाला है वो हमारा थर्ड लेक्चर होगा आपका। आप स्टडी प्लान देख लेना, इसी देखो इसके डिस्क्रिप्शन में आपको प्लेलिस्ट का लिंक दिया है, प्लेलिस्ट का लिंक ओपन करना, पहला लेक्चर देखना, दूसरा लेक्चर देखना, तीसरा लेक्चर ये है, चौथे लेक्चर में क्या होने वाला है वो आप सबको पता है मेरे दोस्तों, ठीक है भाई। चौथे लेक्चर में क्या होने वाला है आप सबको पता। तो ये रही आज के इस पर्टिकुलर सेशन की कहानी। ये मेरे रनिंग बैचेस हैं, जितने भी जिनका भी मेंस एग्जाम है, आंख मूंद के इस बैच को ज्वाइन करना, ठीक है। इसीलिए मैंने आपके सामने बैचेस तो मेरे चल ही रहे, लेकिन फिर भी ये आपको सबको पता है मेंस में डीआई का कितना बड़ा रोल होता है, उस चीज को ध्यान में रख करके मैंने ये बैच अलग से डीआई पढ़ा रहे हैं आपको। इसलिए कहते हैं सब्सक्रिप्शन प्लान लेने के लिए बैंक महापैक आपके पास है, जिनके के पास है, धुआंधार पढ़ रहे हैं एकदम, ठीक है। हाँ, फिर सलाह देंगे अगर आपके पास सब्सक्रिप्शन है, आप बिगिनर हैं तो इस बैच में कतई झांकने भी मत आना, एकदम मत झांकने आना, डीआई से नफरत हो जाएगी एकदम, है ना। आप अगर बिगिनर हैं तो बिगिनर वाली बेसिक लेवल वाली डीआई से शुरू करें, जब आप अच्छा खासा सीख लेंगे तब इस टाइप के जहां पे जो डिस्कशन यहां पे कर रहे हैं वो डीआई करने के लायक तब आप बनेंगे, ठीक है। इतना <clears throat> बाकी दक्ष हमारा ये है, अस्सी घंटे शेड्यूल्ड है, लेकिन सौ के ऊपर जाने वाला है जिस तरीके से मैंने स्टडी प्लान डिस्कस किया है। क्लासेज इसकी पांच बजे चलती है दोस्तों, इसकी क्लास टाइमिंग है फाइव पी एम, पांच से साढ़े छः, और इसकी क्लास है तीन से साढ़े चार, ठीक है। तो तीन से साढ़े चार, पांच से साढ़े छः, इस टाइप में क्लासेस हैं। मेंस के बैचेस, RRB PO मेंस, ये सारी की सारी चीजें, ठीक है, आपको adda247 डॉट कॉम पे विजिट करें, वहां पे आपको मिल जाएंगे मेरे दोस्तों। तो आज के सेशन में बस इतना ही। अगर आपको सेशन अच्छा लगा दोस्तों तो लाइक करिएगा, दिल से लाइक करिएगा यार, ठीक है। ऐसा कोई जोर जबरदस्ती नहीं है, लेकिन हम उम्मीद करेंगे कि आप सारे लोग इस सेशन को शेयर करेंगे अपने सभी दोस्तों के बीच में। साढ़े सत्रह सौ, अठारह सौ के आसपास बच्चे आज लाइव थे, अब इसको जल्दी से दो हजार, ढाई हजार बच्चे पहुंचाओ यार तुम लोग, है ना। तो चलिए दोस्तों, खुश रहें आप सारे लोग, ख्याल रखें। और इसके बाद हाँ <clears throat> ठीक है, इसके बाद CGL वाले जितने एस्पिरेंट हैं मेरे दोस्तों, CGL के लिए जो फाइट कर रहे हैं, इसके बाद रीजनिंग की क्लास होने वाली है आपके अतुल अवस्थी सर की, तो वहां पे भी जुड़े आप सारे लोग, ठीक है। तो चलिए ख्याल रखें अपना, bye bye, take care, have a good day. Good day के आप तो गुड नाइट, शुभ रात्रि भैया, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत। खुश रहें आप सारे लोग दोस्तों। धोखा हो गया गुरु ये।